Hello everyone, welcome to Sukaushal. आज की इस क्लास के अंदर हम आपके लिए लेके आए हैं बिजनेस स्टडीज़ के पेपर का सॉल्यूशन। अगर आप C U E T U G exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मस्ट है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हैं उनको सोल्व ज़रूर करें। तो आपकी उसी प्रिपरेशन में हेल्प करने के लिए हम जो सी यू ई टी एग्ज़ाम हुआ था 2023 में, उसका जो सॉल्यूशन है वो लेके आए हैं बिजनेस स्टडीज़ सब्जेक्ट का। तो आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं बिजनेस स्टडीज़ आपका एक डोमेन सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया हुआ है सी यू ई टी एग्जाम के लिए, तो ये क्लास आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि पिछले साल में, अ, के, के जो पेपर है उनमें किस तरह के सवाल NTA पूछती है और आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है। तो चलिए विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। तो सबसे पहला जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कैपिटल स्ट्रक्चर से रिलेटेड। देखो कंटेंट आपको इंग्लिश में मिलेगा बट, अ, हम हिंदी में भी, अ, में पूरा डिस्कस करते चलेंगे। तो अगर आप हिंदी मीडियम या English medium, अ, को किसी भी मीडियम के स्टूडेंट है तो क्लास जो है वो आपके लिए यूजफुल होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। अ, क्वेश्चन फर्स्ट है capital structure should emphasise on, कि जो कैपिटल स्ट्रक्चर होता है वो किस पे एम्फेसाइज करता है, किस पे जोर देता है या क्या मेन पर्पज होता है कैपिटल स्ट्रक्चर का। सबसे फ-, अ, पहला जो ऑप्शन है वो है increasing the turnover of the firm, कि जो फर्म है उसके टर्नओवर को इंक्रीज करना, उसको बढ़ाना। अब ये टर्नओवर क्या होता है, बेस-, सिंपल सा मत-, मतलब है टर्नओवर यानी कि कंपनी कितनी जल्दी अपनी जो एक तरीके से जो पैसे इन्वेस्ट कर रही है वो कितनी जल्दी वापस से उसके अर्निंग्स में टर्न हो रही हैं, उसकी कमाई में टर्न हो रही है। या हम टर्नओवर को कई बार सेल्स के साथ भी रिलेट करते हैं, मतलब सेल्स की जगह पे भी यूज कर लेते हैं कि कंपनी की सेल्स कितनी है। तो, अ, सबसे पहला ऑप्शन बोल रहा है कि जो कैपिटल स्ट्रक्चर है वो जोर देता है इस बात पे कि कंपनी जो फर्म है उसका टर्नओवर बढ़े, वो इंक्रीज हो। नेक्स्ट है increasing the asset and liabilities of the firm, कि कंपनी की फर्म की जो एसेट्स और लाइबिलिटीज हैं वो बढ़े, वो इंक्रीज हो। नेक्स्ट बोल रहा है increasing the share holders wealth, कि जो शेयर होल्डर्स हैं, जो कंपनी के ओनर हैं, कंपनी के जो मालिक हैं, उनकी जो वेल्थ है उसमें इंक्रीज हो, या फिर वोटिंग राइट जो है शेयर होल्डर्स के वो इंक्रीज हो। अब देखो कैपिटल स्ट्रक्चर किस चीज़ पे एम्फेसाइज करता है, इस चीज़ को समझने से पहले हमें ये जरूर पता होना चाहिए कि कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है। तो कैपिटल स्ट्रक्चर जिसको हम हिंदी में बोलते हैं पूंजी ढांचा, ये कैपिटल स्ट्रक्चर या पूंजी ढांचा क्या होता है, इसके अंदर हम हमारे बिजनेस के अंदर जो कैपिटल यूज करते हैं उस कैपिटल के जो अलग-अलग सोर्सेज हैं कि वो कैपिटल हम कहाँ से ला रहे हैं, जैसे कि हम इक्विटी से ला रहे हैं कैपिटल, डेट से ला रहे हैं, प्रेफरेंस शेयर से ला, ला, लेके आ रहे हैं, या फिर रिटेन अर्निंग्स जो हैं उनसे हम कैपिटल लेके आ रहे हैं। तो ये जो अलग-अलग सोर्सेज हैं इनके बीच का जो प्रपोर्शन है उसको डिसाइड करते हैं हम कैपिटल स्ट्रक्चर में, या उसको डिसाइड करना ही होता है कैपिटल स्ट्रक्चर। तो ये जब हम ये चीज़ें डिसाइड करते हैं तो हम किस चीज़ पे ज़्यादा जोर देते हैं कि कंपनी का जो टर्नओवर है वो बढ़े, कंपनी के एसेट या लाइबिलिटी बढ़े, कंपनी के जो मालिक हैं शेयर होल्डर हैं उनकी वेल्थ बढ़े, या फिर उनके वोटिंग राइट्स बढ़े। अब देखो कैपिटल स्ट्रक्चर में हम, ऐसे सोर्स से कैपिटल लाना चाहेंगे जहाँ पे अपना जो कंपनी का जो फर्म का जो रिस्क है और जो कैपिटल को लाने की जो कॉस्ट है, खर्चा है, वो कम आए। तो जब हम बात करते हैं खर्चा कम आए, तो खर्चा कम आए तो इससे क्या होगा, इससे कंपनी के जो मालिक है उनको फायदा होगा, उनकी जो वेल्थ है वो इंक्रीज होगी। तो कैपिटल स्ट्रक्चर मेन किस चीज़ पे एम्फेसाइज करता है, increasing the share holders wealth, कि जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी वेल्थ, उनके जो एक तरीके से उनके जो धन हम बोल सकते हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी है, उनकी जो अर्निंग्स हैं वो इंक्रीज हो, ठीक है। इस चीज़ पे फोकस करता है कैपिटल स्ट्रक्चर। इसका ना तो टर्नओवर के साथ कोई सीधा रिलेशन है, ना एसेट लाइबिलिटी के इंक्रीज होने के, और ना ही वोटिंग जो राइट्स हैं शेयर होल्डर्स के उसके साथ। तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Identify the rights provided to consumers by the Consumer Protection Act 2019। जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है 2019, वो कौन-कौन से राइट अधिकार कस्टमर को, कंज्यूमर्स को प्रोवाइड करता है? Right to safety, right to be informed, right to choose, right to be heard, right to be assured. अब देखो जितने भी, अ, यहाँ पर हमें ऑप्शन गिवन है उसमें सारे जो राइट्स हैं वो हमने पढ़े हैं कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर दिए जाते हैं, बट कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के अंदर क्या किया गया था कि जो राइट टू चूज है इस एक्ट, अ, इस राइट की जगह पे राइट टू बी अश्योर्ड जो है वो इसका एक तरीके से नाम चेंज कर दिया गया था। मतलब मीनिंग सेम है राइट टू चूज और राइट टू अश्योर्ड का, बट जो नाम है वो चेंज करके इसका राइट टू बी अश्योर्ड कर दिया। तो जो राइट टू चूज है वो एक्ट, वो राइट नहीं आता कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के अंदर। तो सी जो ऑप्शन है वो नहीं आएगा, तो ए भी नहीं, वन भी नहीं हो सकता, अ, टू भी नहीं हो सकता, जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो राइट आंसर हो जाएगा, A B D E only. Next question number three, arrange the following functions of management. Management के जो फंक्शंस हैं, पांच मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन है मैनेजमेंट के, उनको हमने सीक्वेंस में अरेंज करना है। अब सीक्वेंस में कि पहले कौन सा आता है फिर कौन सा, तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले हम प्लानिंग करते हैं, उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, प्लानिंग के बाद ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग के बाद हम स्टाफिंग करते हैं, स्टाफिंग के बाद डायरेक्टिंग और फाइनली कंट्रोलिंग। तो अगर हम इनको सीक्वेंस में अरेंज करें तो बी, सी, ए, ई और डी, ये हमारा ऑप्शन मैच कर रहा है, option number two right answer हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल आसान सा क्वेश्चन है ये तो। नेक्स्ट है question number four, uh, four, planning is an intellectual process that requires logic rather than wishful thinking. Which feature of planning is highlighted by the statement? अब देखो यहाँ पर हमें बताया गया है कि जो प्लानिंग है, मैनेजमेंट का फर्स्ट फंक्शन है प्लानिंग। तो अब ये जो प्लानिंग है, Hindi में इसको नियोजन बोलते हैं, प्लानिंग जो है वो एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है। इंटेलेक्चुअल प्रोसेस का मतलब क्या होता है कि एक तरीके से माइंड के थ्रू हम दिमाग का यूज करते हैं, इंटेलेक्चुअली हम किसी चीज़ को सोचते हैं सोच समझ के लॉजिक के साथ।
तो इस इंटेलेक्चुअल प्रोसेस में क्या होता है, हम लॉजिक का यूज करते हैं, ना कि सिंपल सोचना। देखो एक तो होता है सिंपल सोचना, एक हम लॉजिक के साथ सोचें, तो प्लानिंग में लॉजिक के साथ सोचा जाता है। ये एक स्टेटमेंट है, ये एक बात है प्लानिंग के बारे में। अब हमसे यहाँ पे पूछा गया है कि ये जो बात है प्लानिंग के बारे में, यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट के अंदर लिखी हुई है, ये प्लानिंग की या नियोजन की कौन सी फीचर को हाईलाइट कर रहा है, कि कौन सी फीचर बता रहा है ये स्टेटमेंट। अब देखो जो प्लानिंग है उसकी बहुत सारी फीचर्स होती हैं, हम बिजनेस स्टडीज़ में आपने पढ़ा होगा कि प्लानिंग है, एक फंक्शन है, उसकी अलग-अलग फीचर्स हैं, उसकी विशेषताएं होती हैं, कुछ करैक्टरिस्टिक्स जिसको हम बोलते हैं। तो अब यहाँ पर ऑप्शन में हमें चार फीचर्स दे रखी हैं, करैक्टरिस्टिक्स दे रखी हैं प्लानिंग की। अब इनमें से हमने पूछा है कि ये स्टेटमेंट कौन सी फीचर के बारे में बता रहा है। सबसे पहला है फ्यूचरिस्टिक। फ्यूचरिस्टिक का मतलब क्या होता है कि प्लानिंग में हम फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, फ्यूचर से रिलेटेड काम करते हैं कि भाई फ्यूचर में ये ये करेंगे, उसके बारे में प्लान बनाते हैं, तो प्लानिंग फ्यूचरिस्टिक होती है। नेक्स्ट है कॉन्टिन्यूअस, कि प्लानिंग लगातार चलने वाली एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। फिर है मेंटल एक्सरसाइज, कि हम दिमाग से कुछ सोचते हैं तो इसलिए ये एक मेंटल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है परवेसिव। परवेसिव का मतलब होता है हर जगह पे जरूरत होती है प्लानिंग की, चाहे हम बात करें कि हम प्रॉफिट, आ, के पर्पज से बिजनेस चला रहे हैं या हम नॉन प्रॉफिट, अ, पर्पज से बिजनेस चला रहे हैं, गवर्नमेंट कोई बिजनेस है या फिर नॉन गवर्नमेंट कोई प्राइवेट बिजनेस है, या हम बात करें कि स्मॉल हमारा छोटे लेवल पे बिजनेस है या फिर बड़े लेवल पे बिजनेस है, तो हर तरह के बिजनेस में प्लानिंग की ज़रूरत होती है और हर लेवल पे, यानी कि अगर हम बात करें लोअर लेवल पे भी, मिडिल लेवल पे भी और अपर लेवल पे भी, हर लेवल पे मैनेजमेंट के हर तरह के बिजनेस में प्लानिंग की ज़रूरत होती है। तो पर, जो प्लानिंग क्या है वो परवेसिव है, ठीक है। तो ये चार फीचर्स हैं। अब यहाँ पर ये जो बात बोली गई थी कि प्लानिंग जो है वो एक लॉजिक के साथ इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, लॉजिक के साथ लॉजिक की जरूरत होती है उसमें और एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, तो ये कौन सी फीचर बता रहे हैं प्लानिंग की? सीधी सी बात है, लॉजिक के साथ सोचना तो क्या होगा, मेंटली हम कुछ कर रहे हैं, तो ये मेंटल एक्सरसाइज वाली जो फीचर है प्लानिंग की उसको हाईलाइट किया गया है इस स्टेटमेंट के अंदर। तो ऑप्शन नंबर टू जो है, ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, मेंटल एक्सरसाइज। नेक्स्ट है question number five, identify the non financial incentive that give more autonomy and power to subordinates. अब देखो यहाँ पे हमें बात गई सबॉर्डिनेट्स के बारे में बहुत बोली गई है कि जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं, यानी कि जो एक, एक अधिकारी है उसके जो नीचे जो, अ, उसके जूनियर्स जो हैं उनको बोलते हैं सबॉर्डिनेट्स। तो एक ऐसा, अ, non financial incentive, non financial यानी कि एक तो हम पैसे से किसी को मोटिवेट करते हैं ज़्यादा काम करने के लिए, और एक हम पैसे के अलावा जो दूसरे तरीके होते हैं उनको बोलते हैं नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव। जैसे हम किसी की, अ, तारीफ कर दें तो उससे थोड़ा मोटिवेशन सा मिल जाए, या उसको हम कुछ ज़्यादा टास्क वगैरह दे दें नए नए तरीके के, तो उससे उसको एक इंसेंटिव, एक मोटिव सा मिले ज़्यादा काम करने का। तो जब हम, अ, नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव देते हैं जिससे जो सबॉर्डिनेट है उसको ज़्यादा ऑटोनॉमी और पावर्स मिलती हैं। तो ये को इस न, जो इंसेंटिव है उसको हम किस नाम से जानेंगे? Employee participation, employee empowerment, organisational climate या फिर को पार्टनरशिप। अब देखो यहाँ पर एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन का मतलब क्या है कि जब हम एम्प्लॉयज़ को भी, हम जो कर्मचारी हैं उनको भी पार्टिसिपेट करवाएं बिजनेस के डिसीजन मेकिंग में, कि जब भी हम बिजनेस में कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन ले रहे हैं, निर्णय ले रहे हैं, तो एम्प्लॉयज़ का भी पार्टिसिपेशन हम इंश्योर करें कि वो भी पार्टिसिपेट करें। नेक्स्ट है एम्प्लॉय एम्पावरमेंट। एम्प्लॉय एम्पावरमेंट का मतलब है कि जिस जो लेवल का हम काम एम्प्लॉयज़ को दे रहे हैं उससे कुछ ज़्यादा बढ़ के हम उनको काम दें, उनको थोड़ी ज़्यादा पावर दें, ज़्यादा अधिकार दें, तो वो होता है एम्प्लॉय एम्पावरमेंट। नेक्स्ट है ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट। इसका मतलब है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका क्लाइमेट कैसा है, किस वातावरण में वर्क हो रहा है। नेक्स्ट है को पार्टनरशिप। को पार्टनरशिप का मतलब है कि हम एम्प्लॉयज़ के को एक तरीके से पार्टनर की तरह ट्रीट करें, पार्टनर्स बना के उनके साथ काम करें। तो इनमें से कौन सा इंसेंटिव जो है वो नॉन फाइनेंशियल है और वो ऑटोनॉमी और पावर देता है सबॉर्डिनेट्स को। तो देखो एम्पावरमेंट की बात थी, पावर्स किसके थ्रू दे, दे रहे थे एम्प्लॉयज़ को? एम्प्लॉय एम्पावरमेंट के थ्रू, ठीक है। उनको एम्पावर कर रहे हैं, उनको ज़्यादा अधिकार, ज़्यादा अथॉरिटी दे रहे हैं, हम ज़्यादा पावर्स दे रहे हैं ताकि वो अच्छे से काम कर सकें। और इसमें फाइनेंस की ज़रूरी नहीं है कि हम उनकी जो सैलरी है वो भी बढ़ाएं, हम सिर्फ उनको टास्क या पावर जो है वो ज़्यादा दे सकते हैं। इससे भी वो एक तरीके से इंसेंटिव मिलेगा, उनको मोटिवेशन मिलेगा काम ज़्यादा करने का। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। नेक्स्ट है which marketing management philosophy has a main focus on existing product. देखो हम मार्केटिंग मैनेजमेंट की फिलोसफीज पढ़ते हैं, पांच मेन फिलोसफी है मार्केटिंग मैनेजमेंट की, जिनको हिंदी में बोलते हैं मार्केटिंग मैनेजमेंट की अवधारणाएं, ठीक है। अब ये जो अवधारणाएं हैं इनमें से हमसे पूछा गया है कि कौन सी अवधारणा फोकस करती है या कौन सा कंसेप्ट या फिलोसफी फोकस करती है एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे। एग्जिस्टिंग यानी कि जो अभी एग्जिस्ट करता है प्रोडक्ट उसके ऊपर, किसी नए प्रोडक्ट की बात नहीं करती, वो अभी जो बन चुका है प्रोडक्ट उसके ऊपर फोकस करती है। तो देखो पांच हमारी जो फिलोसफी है उसमें सबसे पहले आता है प्रोडक्शन कंसेप्ट, प्रोडक्शन फिलोसफी। अब ये प्रोडक्शन में क्या होता है कि हम सिर्फ प्रोडक्शन पे, उत्पादन पे फोकस करते हैं, वो होता है प्रोडक्शन, कि हमने सिर्फ प्रोडक्शन करना है, वो अपने आप बिक जाएगा, तो इसको बोलते हैं प्रोडक्शन कंसेप्ट। उसके बाद आता है selling concept. Selling concept focus करता है कि जो हमने प्रोडक्शन किया है वो अपने आप नहीं बिकेगा, ये जो प्रोडक्ट हमने बना तो दिया, इसको एफर्ट करने पड़ेंगे हमें, इसकी ज़्यादा से ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन करना पड़ेगा, तब ये बिकेगा। तो सेलिंग कंसेप्ट में हम जो प्रोडक्ट बन चुका है उसके ऊपर फोकस करते हैं और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं ताकि वो बिके, यानी कि सेल्स एफर्ट करते हैं, वो होता है सेलिंग कंसेप्ट। नेक्स्ट आता है प्रोडक्ट कंसेप्ट। प्रोडक्ट कंसेप्ट में हम सिर्फ प्रोडक्ट पे फोकस करते हैं कि हमने प्रोडक्ट बेस्ट क्वालिटी का बनाना है, ठीक है, सारी जितनी ज़्यादा फीचर हो सके वो ऐड करनी है प्रोडक्ट में, बहुत बेस्ट से बेस्ट प्रोडक्ट बनाना है, तो वो अपने आप बिक जाएगा अगर प्रोडक्ट अच्छा होगा तो। तो ये प्रोडक्ट कंसेप्ट बोलता है। फिर मार्केटिंग कंसेप्ट आता है। मार्केटिंग बोलता है कि हमने कस्टमर की ऊपर फोकस करना है, कस्टमर की ज़रूरतों पे फोकस करना है कि कस्टमर क्या चाहता है, उसके हिसाब से सामान बनाना है और ये एक तरीका है मार्केटिंग का, ठीक है, मार्केटिंग कंसेप्ट ऐसा बोलता है। तो अब यहाँ पे हमने से पूछा गया है कि एग्जिस्टिंग जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर किसने फोकस किया। तो प्रोडक्शन में तो प्रोडक्शन की बात हुई, इसने तो नहीं किया। मार्केटिंग में कस्टमर की बात हुई, प्रोडक्ट ने प्रोडक्ट की बात की है लेकिन एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट की बात नहीं की है। तो इसने किसके ऊपर फोकस किया कि प्रोडक्ट हमने बेस्ट क्वालिटी का इन चीज़ों का बनाना, लेकिन जो प्रोडक्ट बन चुका है उसके ऊपर फोकस किसने किया, उसके ऊपर फोकस किया सेलिंग कंसेप्ट ने कि जो बन चुका है अब उसको बेचने के एफर्ट करने हैं तो वो बिक जाएगा, चाहे वो कैसा भी बना हो, ठीक है। तो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे सेलिंग जो कंसेप्ट है वो फोकस करता है। नेक्स्ट है question number seven, identify the specific forces of business environment from the following. अब यहाँ पे हमें स्पेसिफिक फोर्सेज जो हैं बिजनेस एनवायरनमेंट के उनको पहचानना है। अब देखो ये स्पेसिफिक फोर्सेज क्या होते हैं। सबसे पहले हम बात करें बिजनेस एनवायरनमेंट की कि बिजनेस एनवायरनमेंट क्या होता है। एक बिजनेस है, उसके आसपास यानी कि उसके अंदर का एनवायरनमेंट और उसके बाहर का एनवायरनमेंट, जिस जो भी बिजनेस को अफेक्ट कर रहा है, यानी कि वो एलिमेंट, वो तत्व जो एक बिजनेस को अफेक्ट करते हैं, चाहे वो बिजनेस के अंदर हो या वो बिजनेस के बाहर हो, उन वो सारे आते हैं बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर। तो ये जो बिजनेस इन्वायरमेंट है इसके हम एलिमेंट्स को पार्ट में पढ़ते हैं। एक आते हैं इंटरनल और एक आते हैं एक्सटर्नल। इंटरनल का मतलब बिजनेस के अंदर के जो घटक, जो एलिमेंट बिजनेस को प्रभावित करते हैं। एक्सटर्नल में आते हैं बिजनेस के बाहर के जो घटक बिजनेस को प्रभावित करते हैं। अब ये जो बाहर के घटक होते हैं इनमें दो कैटेगरी आती है, एक आते हैं माइक्रो में और एक आते हैं मैक्रो में, ठीक है। एक माइक्रो फोर्सेज जिनको बोलते हैं और एक मैक्रो, यानी कि माइक्रो या मैक्रो इन्वायरमेंट बोल सकते हैं। अब इस माइक्रो और मैक्रो में के हिसाब, डिफरेंस के हिसाब से यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया है। देखो माइक्रो और मैक्रो इनमें क्या डिफरेंस है। माइक्रो का मतलब है वो फैक्टर्स, वो घटक बिजनेस इन्वायरमेंट के जो एक स्पेसिफिक बिजनेस को ही प्रभावित करेंगे या एक स्पेसिफिक फर्म को जो है उसी को प्रभावित करेंगे। जैसे कि एक मान लो एक ए फर्म है, इस ए फर्म के जो कस्टमर हैं ये कस्टमर ही सिर्फ ए फर्म को ही प्रभावित करेंगे, बी को नहीं करेंगे। ऐसे ही इस ए फर्म के जो सप्लायर हैं, जो इसको सप्लाई करते हैं कच्चे माल की या जो भी माल उसको इसकी ज़रूरत होती है, तो वो सिर्फ इस ए को ही प्रभावित करेंगे, बी को नहीं करेंगे। तो ये सारे होते हैं स्पेसिफिक फोर्सेज या जिनको हम बोलते हैं माइक्रो इन्वायरमेंट फोर्सेज। इसके बाद मैक्रो इन्वायरमेंट, मैक्रो इन्वायरमेंट में वो फोर्सेज आते हैं, वो एलिमेंट आते हैं, वो तत्व आते हैं जो सभी फर्मों को एक तरीके से प्रभावित करते हैं। जैसे अगर मान लो पॉलिटिकल इन्वायरमेंट है कि राजनीतिक वातावरण कैसा है किसी बिजनेस इन्वायरमेंट के अंदर, तो वो ए फर्म को भी प्रभावित करेगा, बी को भी प्रभावित करेगा। तो ये जनरल फोर्सेज आते हैं। तो मैक्रो वाले फोर्सेज होते हैं जनरल और माइक्रो वाले होते हैं स्पेसिफिक, कि ये किसी स्पेसिफिक फर्म को प्रभावित करेंगे। तो अब हमसे क्वेश्चन में देखो क्या पूछा गया है कि स्पेसिफिक फोर्सेज बताओ बिजनेस इन्वायरमेंट के। ऑप्शन ए में दे रखा है investor, customers, social, political, competitors. अब देखो इन्वेस्टर्स जो हैं किसी ए फर्म के जो निवेशक हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो इस ए को ही प्रभावित करेंगे, बी पे तो उनका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। कस्टमर है, कस्टमर भी ए के ए को ही प्रभावित करेंगे।
सोशल की बात करें तो पूरा सोशल इन्वायरमेंट, वो समाज, वो सोसाइटी जहाँ पे ये फर्म है, तो वो उसमें अगर कोई चेंज है या उसके जो फैक्टर्स हैं वो सभी को फ-, प्रभावित करेंगे। पॉलिटिकल, पॉलिटिकल भी सभी को प्रभावित करेंगे, मैक्रो फोर्सेज है। कॉम्पिटिटर्स की बात करें तो इस ए फर्म के जो कॉम्पिटिटर है वो इस ए को ही प्रभावित करेंगे, बी को तो नहीं करेंगे क्योंकि बी तो अलग है। ए, इसके जो कॉम्पिटिटर है वो इसको ही प्रभावित करेंगे, दूसरों को नहीं करेंगे। तो कॉम्पिटिटर भी स्पेसिफिक, अ, स्पेसिफिक फोर्स है। तो देखें स्पेसिफिक कौन कौन से हो गए, इन्वेस्टर्स, कस्टमर्स और कॉम्पिटिटर्स। तो A B E, A B E हमारा ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आ, आपको ये याद रखने हैं, ऐसे याद रख लेना। देखो मैक्रो वाले जो फोर्सेज हैं बिजनेस में, मैक्रो वाले वो जनरल फोर्सेज हैं, उसमें कौन कौन से आएंगे उसको आप इस शॉर्ट फॉर्म से याद रख लेना, PESTLE, P E S T L E, PESTLE. अब इसमें सारे फोर्सेज आ जाएंगे, P means political, E means economic, S means social, T means technological, L means legal और ई मीन्स इन्वायरमेंटल। ठीक है, ये सारे मैक्रो फोर्सेज हैं जो सभी फर्मों को प्रभावित करते हैं, इनको जनरल फोर्सेज भी बोलते हैं। ठीक है, या मैक्रो इन्वायरमेंट के जो पार्ट होते हैं। पेस्टल ऐसे याद रखना, P E S T L E. अगर आप नोट्स वगैरह बना रहे हैं तो उसमें आप लिख सकते हो पेस्टल। ये सारे जनरल फोर्सेज हैं बिजनेस इन्वायरमेंट के, मैक्रो इन्वायरमेंट का पार्ट है और सभी फर्मों को एक तरीके से प्रभावित करते हैं, एक जैसे समान रूप से प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट है question number eight, arrange the following element of communication process in a sequence. अब देखो यहाँ पे हमें कम्युनिकेशन प्रोसेस, जो कम्युनिकेशन की प्रोसेस है उसके, अ, कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं और उनको हमने सीक्वेंस में अरेंज करना है। देखो सबसे पहले क्या होता है, एक मैसेज को भेजने के लिए एक सेंडर होता है, ठीक है, उस सेंडर के पास वो एक मैसेज प्रिपेयर करेगा, तो उसके बाद आता है मैसेज। फिर उस मैसेज को वो किसी, अ, एक तरीके से किसी मीडिया का यूज करेगा, किसी, अ, माध्यम का यूज करेगा उसको भेजने के लिए, तो फिर वो एक मीडियम जो है वो उसको सेलेक्ट करेगा। उसके बाद ये जो मैसेज है जिसके पास भेजा है, जो रिसीवर है उसके पास पहुंचेगा और फिर भी वो रिसीवर उस मैसेज को, अ, रीड करके उसका फीडबैक देगा। ठीक है, तो ये सीक्वेंस हो जाएगा कम्युनिकेशन के प्रोसेस के जो एलिमेंट्स हैं उनका, A C D, A C D B E, option number three हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है ये तो। नेक्स्ट है dependence on technological gadgets is comparatively higher in America than in India. देखो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जो टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स हैं, टेक्नोलॉजिकल जो गैजेट्स हम यूज़ करते हैं जैसे मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर्स या कुछ भी टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स, इनके ऊपर जो डिपेंडेंस है या जो निर्भरता है वो अमेरिका में ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू इंडिया। कि इंडिया के कंपैरिजन अमेरिका में जो लोग हैं वो टेक्नोलॉजिकल जो गैजेट्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा डिपेंड करते हैं। Which features of business environment is highlighted by the statement. अब यहाँ पर जो बिजनेस इन्वायरमेंट है, जो व-, व-, एक तरीके से अपने जो बिजनेस का इन्वायरमेंट है उसकी अलग-अलग फीचर्स है, तो उसमें से किस फीचर्स को हाईलाइट कर रहा है ये स्टेटमेंट? तो रिलेटिविटी को, अनसर्टेनिटी को, कॉम्प्लेक्सिटी को या डायनेमिक को। तो अब देखो बिजनेस इन्वायरमेंट की कुछ फीचर्स होती हैं, कुछ विशेषताएं होती हैं। सबसे पहली है रिलेटिविटी। रिलेटिविटी का मतलब है कि इन रिलेशन में, मान लो एक बिजनेस इन्वायरमेंट है, का मतलब क्या है कि उसके आसपास का एनवायरनमेंट जो उसको प्रभावित कर रहा है। तो एक, एक फर्म है, एक बी फर्म है, तो इनका आपस में रिलेशन क्या है बिजनेस एनवायरनमेंट का, मतलब कि यहाँ के कंपैरिजन में यहाँ पर क्या-क्या चेंजेस हैं, उसको बोलते हैं रिलेटिविटी की फीचर्स, कि यहाँ का बिजनेस एनवायरनमेंट अलग होगा, यहाँ का अलग होगा, अगर वह अलग-अलग जगह पे हैं तो। तो इसको बोलते हैं रिलेटिविटी वाले फीचर्स बिजनेस एनवायरनमेंट की। तो यहाँ पर भी हमसे यही पूछा गया है, एक अमेरिका एग्जाम्पल दे दिया, एक इंडिया का, कि अमेरिका में लोग ज़्यादा डिपेंड करते हैं टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स पे, इंडिया में कम, ठीक है, इंडिया के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर ये क्या बता रहे हैं, एक तरीके से रिलेशन में बता रहे हैं कि अमेरिका के रिलेशन में इंडिया का या इंडिया के रिलेशन में अमेरिका के बारे में बता रहे हैं। तो ये बिजनेस इन्वायरमेंट की कौन सी फीचर है, रिलेटिविटी वाली फीचर है। पहले ऑप्शन से ही क्लियर हो गया रिलेटिविटी। बाकी भी डिस्कस कर लेते हैं। अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी का मतलब क्या होता है कि सर्टेन नहीं है, कुछ निश्चित नहीं है। तो बिजनेस इन्वायरमेंट क्या होता है, अनसर्टेन होता है, जहाँ पे कुछ भी पता नहीं है कल को क्या चेंज आ जाए, इसलिए अनसर्टेन है। कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब है जिसको समझना बहुत मुश्किल हो, कॉम्प्लेक्स हो, जो बोलते हैं ना ये बहुत कॉम्प्लेक्स सी सिचुएशन है, कॉम्प्लेक्स मतलब मुश्किल। तो बिजनेस एनवायरनमेंट की एक फीचर ये भी है कि बिजनेस एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है। नेक्स्ट डायनामिक, डायनामिक का मतलब है ऐसी चीज़ें जो स्थिर ना हो, बहुत जल्दी चेंज होते रहते हो। तो बिजनेस एनवायरनमेंट की एक फीचर है कि ये डायनामिक है। तो चारों फीचर क्लियर होगी, ऑप्शन नंबर वन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है arrange the step of trading and settlement procedure in securities. अब देखो यहाँ पे हमसे, अ, अ, स्टेप्स जो है वो अरेंज करने के लिए बोला गया है ट्रेडिंग और settlement procedure in securities. Securities की सिक्योरिटीज़ क्या होती हैं, जो शेयर्स हैं, डिबेंचर्स हैं, ये सिक्योरिटीज़ हैं। इन सिक्योरिटीज़ की जब हम ट्रेडिंग करते हैं या इनकी जो सेटलमेंट प्रोसेस है उसके स्टेप दिए हुए हैं और उनको हमने सीक्वेंस में अरेंज करना है कि पहले क्या स्टेप होगा फिर उसके बाद क्या स्टेप होगा। तो देखो जब भी हम, अ, सिक्योरिटीज शेयर्स वगैरह डिबेंचर्स वगैरह खरीदते हैं तो उसका एक, अ, प्रॉपर एक सीक्वेंस होता है कि पहले क्या होगा फिर क्या होगा, उसके हिसाब से। तो सबसे पहले क्या होता है कि एक ब्रोकर जो, जो होता है ना, उस ब्रोकर एक तरीके से बिचौलिए की जैसे होता है, इसके थ्रू हम जो सिक्योरिटीज़ वगैरह हैं वो खरीदते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो भी बंदा है जिसको भी इन सिक्योरिटीज़ के साथ डीलिंग करनी है वो क्या करेगा, वो एक एग्रीमेंट साइन करेगा ब्रोकर के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो ब्रोकर और जो क्लाइंट है, क्लाइंट मीन्स जो पर्सन सिक्योरिटीज में डीलिंग करना चाहता है, उनके बीच में एक एग्रीमेंट साइन होता है। अब ये जो एग्रीमेंट है इसके बेसिस पे फिर आगे जो है मतलब पूरी प्रोसेस जो है वो चलती है। देखो जब, अ, ब्रोकर के साथ एक एग्रीमेंट साइन कर लिया, इसके बाद एक अकाउंट ओपन किया जाता है ब्रोकर के पास, जिस अकाउंट के थ्रू फिर, फिर डीलिंग होगी। जैसे मान लो अगर हमने, अ, सिंपल समझे, अगर हमने बैंक में कुछ डीलिंग करनी है, बैंक में कुछ अकाउंट वगैरह खुला, तो हम पहले एक एग्रीमेंट के जैसे साइन करेंगे, फिर वहाँ पे एक अकाउंट खुलवाएँगे, फिर वहाँ पर जो सिक्योरिटीज वगैरह हैं वो अपनी आएँगी। तो इस तरीके से सेम इसमें होता है ट्रेडिंग और सेटलमेंट में। सबसे पहले क्या हुआ, ब्रोकर और क्लाइंट के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ, फिर उस एग्रीमेंट के बाद एक डीमैट अकाउंट ओपन किया जाता है सिक्योरिटीज जिसके अंदर हमारी जो शेयर्स वगैरह हैं वो डिपॉजिट होंगे। तो फिर, अ, जब एग्रीमेंट साइन हुआ उसके बाद एक डीमैट अकाउंट ओपन किया जाएगा। फिर जब डीमैट अकाउंट ओपन हो गया तब जो, अ, एक तरीके से जो क्लाइंट है वो देखेगा कि कौन कौन सी सिक्योरिटीज हैं जिनको वो खरीद सकता है। तो उसके बाद वो जब अकाउंट उसने ओपन कर लिया तो वो एक ऑर्डर देगा, ठीक है, place order with the broker कि भाई मेरे को ये सिक्योरिटीज इन इन रेट पे खरीदनी है। तो जब उसने ऑर्डर दिया तो देखो सबसे पहले क्या हुआ, क्लाइंट के बीच में और ब्रोकर के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ। उसके बाद जो डीमैट अकाउंट है वो ओपन हुआ। फिर उसके बाद उसने ऑर्डर दिया कि भाई मैं ये ये सिक्योरिटीज जो है वो पर्टिकुलर खरीदना चाहता हूँ। फिर जो ब्रोकर है वो क्या करेगा, वो मैच करेगा शेयर प्राइस कि अब मान लो आप तो दस रुपये के हिसाब से खरीदना चाहते हो, देखना भी तो पड़ेगा कि कौन कौन सी कंपनी दस रुपये का शेयर जो है वो अवेलेबल है, या दस रुपये में के हिसाब से इतने शेयर जो खरीदना चाहता है। तो फिर उसमें जो ब्रोकर है वो मैच करेगा शेयर प्राइस अवेलेबल कि जो जो शेयर प्राइस अवेलेबल है वो। फिर जब उसने एक तरीके से मैच कर लिया, जब मैचिंग हो जाएगी कि भाई ये इतने पे खरीदना चाहता है, इतने पे मैच भी होगा, तो फिर वो, वो जो सिक्योरिटीज है उसके नाम से खरीदी जाएंगी और एक कंफर्मेशन की जो स्लिप है वो ब्रोकर इशू कर देगा कि भाई ये देखो आपका स्लिप है, आपने ये ये जो शेयर है वो खरीद ली है, ये ये सिक्योरिटीज आपने खरीद ली है, ठीक है। तो वो ब्रोकर जो है वो एक कंफर्मेशन की स्लिप जो है वो दे देगा। तो ये अपना बन गया सीक्वेंस। ट्रेडिंग और सेटलमेंट प्रोसीजर जो है वो सिक्योरिटीज में यूज किया जाता है। तो अब हम ऑप्शन से मैच करें तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोबारा से देख लेते हैं, देखो यहाँ पे पूरी सीक्वेंस। सबसे पहले क्या होता है, ब्रोकर और क्लाइंट के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ, उसके बाद एक डीमैट अकाउंट ओपन हुआ, फिर जो ऑर्डर है ब्रोकर ने एक तरीके से क्लाइंट के बिहाफ पे ऑर्डर प्लेस किया, फिर जो प्राइसेज है उनकी मैचिंग हुई और उसके बाद जो ट्रेड की कंफर्मेशन जो स्लिप है वो इशू कर दी ब्रोकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है। देखिए, identify the correct statement among the following. इनमें से हमने सही जो स्टेटमेंट है, करेक्ट जो स्टेटमेंट है उसको पहचानना है। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो बोल रहा है salary is not a primary economic reward for an entrepreneur, कि जो सैलरी है वो एक मेन मुख्य इकोनॉमिक रिवॉर्ड नहीं है एंटरप्रेन्योर के लिए। अब देखो एंटरप्रेन्योर यानी कि जो एंटरप्रेन्योर कौन होता है, जो बिजनेस का आइडिया लेके आता है, जो बिजनेस शुरू करता है, एक तरीके से जो बिजनेस मेन कोई नया बिजनेस है उसको स्टार्ट करता है, चलाता है, वो एंटरप्रेन्योर होता है, बिजनेसमैन जिसको हम बोलते हैं। तो एंटरप्रेन्योर जो है उसका मेन इकोनॉमिक रिवॉर्ड सैलरी कैसे हो सकती है? उसका तो मेन पर्पज है बिजनेस को चलाना, प्रॉफिट अर्निंग करना, तो सैलरी उसका एक मेन इकोनॉमिक रिवॉर्ड नहीं होता। तो ये बात बिल्कुल सही है, तो स्टेटमेंट ए जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है, a never say die attitude of an entrepreneur is termed as a self confidence. अब कि एक नेवर से डाई एटीट्यूड, अब ये देखो आपको समझना जरूरी है, नेवर से डाई एटीट्यूड क्या होता है। तो नेवर से डाई एटीट्यूड का मतलब है कि हार नहीं मानना, लगातार काम करते रहना वाला जो एटीट्यूड है वो होता है नेवर से डाई एटीट्यूड। अब ये जो नेवर से डाई एटीट्यूड है एक एंटरप्रेन्योर का, वो उसको हम मानते हैं कि उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस है। तो देखो सेल्फ कॉन्फिडेंस अलग चीज़ होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस का मतलब है कि खुद पे भरोसा है, और एक होता है कि हम लगातार प्रयास कर रहे हैं उस काम को, तो ए, एक होता ही है कंसिस्टेंसी, कि कंसिस्टेंसी हम उस काम को कर रहे हैं, और सेल्फ कॉन्फिडेंस अलग चीज़ है। तो ये जो नेवर से एटीट्यूड है ना, ये कंसिस्टेंसी को शो करता है कि भाई लगातार बंदा काम कर रहा है, हार नहीं मान रहा।
लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस अलग चीज़ है। तो never say die attitude self confidence नहीं होता। तो बी जो स्टेटमेंट है वो गलत है। नेक्स्ट है acting out of choice rather than compulsion is initiative. अब देखो यहाँ पे ये क्या बोला गया है कि जो हमारे पास चॉइस हैं, जो ऑप्शंस हैं, उस उनके अलावा हम कोई नया तरीका जो है वो लेके आते हैं, कोई नए तरीके से एक हमको करते हैं, एक्ट करते हैं, तो उसको बोलते हैं कि इनिशिएटिव, कि वो इनिशिएटिव है कि कोई नई चीज़ लेके आ रहे हैं। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि जितनी भी हमारे पास ऑप्शंस थे उस उन सबसे हट के हमने कुछ नया किया है, तो वो एक इनिशिएटिव है। इनिशिएटिव का मतलब कुछ नया तरीका, नया आइडिया जो है, नए तरीके से काम करना, वो इनिशिएटिव होता है। तो ऑप्शन, अ, जो स्टेटमेंट सी है वो भी करेक्ट है। नेक्स्ट है entrepreneurs concern for conservation of time and money is termed as assertiveness. अब देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है कि जो एंटरप्रेन्योर है वो कंसर्न्ड है, वो चिंतित है इस बात के लिए, कंजर्वेशन मीन्स बचाने के लिए, conservation of time and money, कि स-, समय को और पैसे को उसने बचाना है। तो ये जो उस एंटरप्रेन्योर का कंसर्न है कि उसने कंजर्व करना है टाइम और मनी को, तो इसको हम असर्टिवनेस बोलते हैं, इस, या इज टर्म्ड एज असर्टिवनेस। देखो असर्टिवनेस क्या होता है, असर्टिवनेस का मतलब होता है कि कोई एक तरीके से कम्युनिकेशन की एक स्किल होती है असर्टिवनेस, कि कोई बंदा मान, मान लो कि कोई एक ए बंदा है, उसने कोई बात बोली और ये जो बी बंदा है ये क्या कर रहा है कि उसकी, उसका जो स्टेटमेंट है, वो जो बात है वो गलत है, फिर, अ, तो ये बी उसको एग्रेसिव होके, मतलब गुस्से से होके उसको, अ, एक तरीके से उसको ये नहीं बोल रहा है कि ये स्टेटमेंट पर्टिकुलर गलत है, बिल्कुल अच्छे से ध्यान से प्यार से उसको ये मतलब एक स्टेटमेंट बोल रहा है कि ये आपकी जो बात है ये गलत है, तो उसको बोलते हैं असर्टिवनेस। ठीक है, तो ये एक स्किल है। तो अगर वो एंटरप्रेन्योर कोई समय और पैसा जो बचा रहा है तो उसको हम असर्टिवनेस कैसे बोल सकते हैं? इस, ये तो अलग चीज़ होगी ना, ये तो एक तरीके से एफिशिएंसी होगी इस एंटरप्रेन्योर की कि भाई वो एफिशिएंट है, एफिशिएंसी ओरिएंटेशन है कि वो समय को और पैसे को बर्बाद नहीं करना चाहता, उसको कंजर्व करना चाहता है। तो ये असर्टिवनेस नहीं होगा, ये एक तरीके से उसकी एफिशिएंसी होगी कि वो एफिशिएंट है, कुशल है कि भाई वो समय और पैसे जो है उसको बर्बाद नहीं करना चाहता। तो जो डी स्टेटमेंट है वो भी गलत है। नेक्स्ट है, अ, ई स्टेटमेंट बोल रहा है एग्जीक्यूटिव समरी और operation strategies are included in business plan. देखो बिजनेस प्लान के अंदर हम क्या बना करते हैं, एक तरीके से हमारे जो बिजनेस है उसको चलाने का पूरी योजना, प्लान्स जो हैं वो प्रिपेयर करते हैं, क्या स्ट्रेटेजीज होंगी, अ, उन सब, अ, काम करने वगैरह की क्या, अ, बजट्स वगैरह होंगे, तो ये सारी चीज़ें तैयार करते हैं। तो जो एग्जीक्यूटिव समरी है और जो ऑपरेशन की स्ट्रेटेजीज हैं वो बिजनेस प्लान के अंदर इंक्लूड होती है। ये भी राइट जो है, अ, सही जो है वो स्टेटमेंट बोल रहा है। तो हमारे कौन-कौन से स्टेटमेंट सही थे? ए स्टेटमेंट भी सही था, उसके बाद सी स्टेटमेंट सही था और ई स्टेटमेंट सही था। तो ए, सी और ई, ए, सी और ई, ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बाकी जो दो स्टेटमेंट है वो गलत है।
नेक्स्ट पे मूव करते हैं question number 12। A company has replaced their obsolete, obsolete machinery with a high-tech machine as it could not achieve its target in the previous month due to slow production process. अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक कंपनी है उसने रिप्लेस कर दी, बदल दी अपनी पुरानी मशीनरी को विद हाई टेक मशीन, यानी कि उसने पुरानी मशीन को एक नई हाई टेक मशीन के साथ रिप्लेस कर दिया। क्यों कर दिया? Because it could not achieve its target in the previous month due to slow production process. अब उसकी जो प्रोडक्शन की प्रोसेस थी वो स्लो थी और ये अपने जो टारगेट थे उनको अचीव नहीं कर पाई थी, इसलिए इसने पुरानी मशीनरी को नई मशीन के साथ, अ, रिप्लेस कर दिया। अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है which step in the process of controlling is executed by the company. अब देखो जब हम बात करते हैं कंट्रोलिंग की, नियंत्रण की, मैनेजमेंट का जो लास्ट फंक्शन होता है ना कंट्रोलिंग, उसकी एक प्रोसेस होती है। अब ये जो यहाँ पर हमें स्टेटमेंट दिया गया था, तो ये स्टेटमेंट क्या बता रहा है, जो, अ, क-, कंट्रोलिंग की जो प्रोसेस है उसका कौन सा स्टेप कंपनी ने उठाया है, कंपनी ने लिया है। अब यहाँ पे दे रखे हैं हमें ऑप्शन में कंट्रोलिंग के स्टेप कि कंट्रोलिंग के अंदर हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं, इसके अंदर हम एक्चुअल को स्टैंडर्ड के साथ कंपैरिजन करते हैं, फिर जो डेविएशन है, जो डिफरेंसेज है उनको एनालाइज करते हैं और सही एक्शन लेते हैं। तो यहाँ पर कंपनी ने क्या किया है, इसमें से कौन सा स्टेप जो है वो कंट्रोलिंग का ही लिया है। देखो कंपनी ने क्या किया, कंपनी को पहले से, अ, पता था कि उसके जो प्रोडक्शन है वो कम हुआ है पुरानी मशीन की वजह से, तो कंपनी ने पुरानी मशीन की जगह पे नई मशीन ले ली। तो एक तरीके से कंपनी ने क्या किया है, एक्शन लिया है। जो उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस है और जो उसकी टारगेट थे उस, उनके बीच में उसको पता है कि डिफरेंस आए, इन डिफरेंसेस को दूर करने के लिए उसने एक्शन लिया है। तो कौन सी, अ, जो एक तरीके से स्टेप है कंपनी ने कंट्रोलिंग प्रोसेस का यूज किया, टेकिंग करेक्टिव एक्शंस। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे मूव करते हैं question number 13। As per Consumer Protection Act 2019, State Commission has jurisdiction, uh, jurisdiction to entertain, entertain complaint where value of goods and services paid as a consideration. अब देखो जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंदर तीन तरह के, तीन लेवल पे हम कंप्लेन का जो डिवीजन है वो करते हैं। एक, अ, स-, सिंपल डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, फिर उसके बाद स्टेट लेवल पे और फिर नेशनल लेवल पे। तो यहाँ पे एक लिमिट होती है कि कितने पैसे तक की जो प्रॉब्लम है, ये जो आपका केस है वो कौन से कोर्ट में होगा या कौन से कमीशन के पास होगा। तो सबसे नीचे आता है डिस्ट्रिक्ट। तो डिस्ट्रिक्ट में हम अगर, अ, जो अमाउंट है वो 1 करोड़ से कम है तो हम डिस्ट्रिक्ट में जाएँगे। उसके बाद अब वो एक, अ, मतलब, अ, वो 1 करोड़ है या फिर बात करें कि 10 करोड़ से कम है, 10 करोड़ से कम है तो कहाँ पे जाएँगे, तो जाएँगे स्टेट में, और 10 करोड़ से ऊपर है तो फिर नेशनल में। ठीक है, तो यहाँ पे हमसे पूछा किसके बारे में गया है, यहाँ पे पूछा गया है स्टेट कमीशन के बारे में। तो स्टेट कमीशन में कहाँ जाएँगे, डज नॉट एक्सीड 1 करोड़ की 1 करोड़ से ज़्यादा नहीं है, 20 लाख से ज़्यादा है तो यहाँ पर तो डिस्ट्रिक्ट में जाएँगे।
Exceeds one crore but doesn't exceed ten crore, तो यहाँ पर जाएंगे एक करोड़ से दस करोड़ तक के बीच में है तो फिर जाते हैं स्टेट में। ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये दे भी रखा है डिस्ट्रिक्ट कमीशन में अगर एक करोड़ तक है, एक करोड़ से दस करोड़ तक के बीच में है तो स्टेट कमीशन, और फिर दस करोड़ से ज़्यादा है तो फिर national commission. Next, staffing is a part of which functional area of management. जो स्टाफिंग है मैनेजमेंट का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, थर्ड नंबर पे जो आता है, ये किसके अंदर आता है? मार्केटिंग मैनेजमेंट में, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, प्रोडक्शन में या फिर फाइनेंशियल में। देखो मार्केटिंग में स्टाफिंग का कोई रोल नहीं है। स्टाफिंग में हम क्या करते हैं, जो स्टाफ है वो उसकी भर्ती करते हैं एक तरीके से, जो एम्प्लॉइज हैं, जो वर्कर्स हैं उनको सेलेक्ट करते हैं, वो जो सिलेक्शन रिक्रूटमेंट की जो पूरी काम होता है वो आता है स्टाफिंग के अंदर। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट में तो मार्केटिंग से रिलेटेड काम होगा, स्टाफिंग का कोई रोल नहीं है। नेक्स्ट है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अब देखो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, जो ह्यूमन है, जो लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, उनको मैनेज करना, तो ये स्टाफिंग किससे रिलेटेड था? उन्हीं लोगों को, कर्मचारियों को लेके आना बिजनेस में, उनको काम पे लगाना, उनको सेलेक्ट करना, ट्रेनिंग देना, ये सारी चीज़ें स्टाफिंग में आती हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का पार्ट है स्टाफिंग, तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखो यहाँ पे लिस्ट दे रखी है हमें, दो लिस्ट दे रखी है, इनको मैच करना है। यहाँ पे सेबी जो है securities and exchange board of India, इसके कुछ फंक्शंस दे रखे हैं और हमको, हमें ये इनकी कैटेगरी अलग अलग कि कौन सा फंक्शन है, तो उसको मैच करना है फंक्शंस के साथ। सबसे पहले है रेगुलेटरी फंक्शंस, उसके बाद डेवलपमेंट फंक्शन, प्रोटेक्टिव फंक्शन और ऑब्जेक्टिव सेबी के। तो देखो जो सेबी है securities and exchange board of India, इसका का, काम क्या है? इसका एक तरीके से काम है जो स्टॉक एक्सचेंजेज है ना, स्टॉक एक्सचेंज जहाँ पर जो कंपनीज के शेयर्स जो है वो लिस्टेड होते हैं, उनकी ट्रेडिंग की जाती है, उसको बोलते हैं स्टॉक एक्सचेंज। तो ये जो स्टॉक एक्सचेंज है इनको रेगुलेशन का जो काम है वो मेनली होता है सेबी का। या बात करें जो इन्वेस्टर्स हैं उनको ये जो राइट्स, मतलब उनके साथ अगर कुछ गलत ना हो, उनके राइट्स वगैरह को प्रोटेक्ट करना, ये सारा काम होता है सेबी का, securities and exchange board of India. अब यहाँ पे सबसे पहले बोला गया है कि रेगुलेटरी फंक्शन बताओ। रेगुलेटरी फंक्शन का मतलब क्या हुआ? रेगुलेटरी का मतलब है रेगुलेशंस, जो जहाँ पर कि भाई अगर मान लो सेबी ने कुछ कोई, कोई रूल्स बना दिया तो उस रूल को कोई फॉलो नहीं कर रहा है, तो एक तरीके से मतलब उनको ये जो रूल है उनको फॉलो करवाना, उस चीज़ को रेगुलेट करना। अब तो अगर कोई सेबी के रूल वगैरह को फॉलो नहीं करा तो सेबी क्या करेगा? पुनिश करेगा उसको। पुनिश कैसे करेगा? उस पर चार्जेस लगाएगा, फीस वगैरह लेगा, लीगल एक्शन लेगा। तो वो होगा रेगुलेटरी फंक्शन की रेगुलेट करना। तो रेगुलेटरी फंक्शन क्या होगा? लेविंग फी और अदर चार्जेज की जो सेबी के रूल्स रेगुलेशंस को नहीं मान रहे उनको फीस व चार्जेज लगाना, ये रेगुलेटरी फंक्शन के अंदर आएगा। नेक्स्ट डेवलपमेंट फंक्शन। अब देखो डेवलपमेंट का मतलब क्या है कि जो भी सिचुएशन है, मतलब डेवलपमेंट का मतलब क्या है, कुछ ग्रोथ प्रोग्रेस करवाना, कि जो भी सेबी के काम से रिलेटेड एंटिटीज हैं उनको ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करना ताकि उनके जो ग्रोथ हो सके, उनकी जो नॉलेज का जो लेवल वगैरह है वो इंक्रीज हो सके और जो काम वगैरह वो जो भी करते हैं वो इंप्रूव हो सके, उसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो सके। तो डेवलपमेंट फंक्शन ऑफ सेबी क्या आएगा? ट्रेनिंग ऑफ इंटरमीडियरीज। भी इंटरमीडियरीज कौन होते हैं? ये होते हैं जो ब्रोकर्स वगैरह जो हमने पीछे क्वेश्चन में डिस्कस भी किए थे, जो डीलिंग करवाते हैं कि मान लो एक ए पर्सन है जो इन्वेस्ट करना चाहता है किसी ए बी कंपनी के अंदर, तो ये कैसे जाएगा, जो बीच में ब्रोकर्स हैं, एजेंट्स हैं, ये इनके थ्रू जाएगा। तो ये होते हैं इंटरमीडिएरी। अब अगर सेबी इनको ट्रेनिंग दे रहा है ताकि ये अच्छे से अपना काम परफॉर्म कर सके, तो ये किसके अंदर आएगा, development function of SEBI. Next है प्रोटेक्टिव फंक्शन। प्रोटेक्टिव का मतलब क्या होता है, प्रोटेक्ट करना, बचाना। तो प्रोटेक्ट करना यानी कि जो भी गलत काम होते हैं स्टॉक एक्सचेंज में उनको सबसे एक तरीके से जो इन्वेस्टर्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना, जो भी एंटिटीज इनके अंदर लगी हुई है उनको प्रोटेक्ट करना, उनके जो भी अधिकार हैं, राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना। तो कंट्रोलिंग इनसाइडर ट्रेडिंग। अब ये देखो इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है। इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब है जो गलत तरीके से ट्रेडिंग होती है, गलत तरीके से। अब जैसे मान लो कि एक ए कंपनी है, इस ए कंपनी की क्या परफॉर्मेंस वगैरह है, इसके अंदर के जो लोग हैं उन सबको पता है। जब ये ऐसी इन्फॉर्मेशन अब इनको अंदर को, के लोगों को पता है उस इन्फॉर्मेशन का, तो इस इन्फॉर्मेशन का मिस यूज करके जब ये ट्रेडिंग करते हैं तो यानी कि इसको हम बोलते हैं इनसाइडर ट्रेडिंग, ये इलीगल है। तो अगर सेबी इसको कंट्रोल कर रहा है तो एक तरीके से ये प्रोटेक्ट कर रहा है, तो प्रोटेक्टिव फंक्शन हो गया सेबी का। तो ये जो सी है ये थर्ड से मैच हो जाएगा। नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिव ऑफ सेबी। अब ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव है जो स्टॉक एक्सचेंजेज है उनको रेगुलेट करना, ठीक है, वो अच्छे से परफॉर्म कर सके। तो सारे ए से वन, बी टू से मैच हो जाएंगे, हमारा ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट है question number 16, the principle of management are not rigid prescription, these can be modified by the manager when the situation so demands. देखो यहाँ पर इस स्टेटमेंट के अंदर क्या बोला गया है कि जो मैनेजमेंट के जो प्रबंध के जो सिद्धांत हैं वो रिजिड प्रिस्क्रिप्शन नहीं है। रिजिड का मतलब क्या होता है, ऐसी चीज़ें जो बहुत रिजिड हो, जो चेंज ना हो उसके जल्दी से, वो होते हैं रिजिड। अब ये बोला है कि जो मैनेजमेंट के सिद्धांत है, प्रिंसिपल है, वो रिजिड नहीं है। These can be modified by the manager when the situation so demand, कि इनको जो मैनेजर है वो चेंज कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है जब जब भी वो जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग उनकी ज़रूरत हो। तो यहाँ पर मैनेजमेंट के प्रिंसिपल के बारे में एक बात बोली गई है। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि what nature of principle of management has been indicated in the above statement, कि जो मैनेजमेंट के सिद्धांत है, प्रिंसिपल हैं, इनकी फीचर्स होती हैं, कुछ नेचर्स हैं, तो इसमें से कौन सी नेचर को इंडिकेट किया गया है इस स्टेटमेंट के अंदर। तो इस स्टेटमेंट में हमें बताया गया कि सिद्धांत जो है वो चेंज हो सकते हैं, रिजिड नहीं हो सकते। अब देखते हैं फीचर्स, जनरल गाइडलाइंस की जो आ, हम बात करते हैं मैनेजमेंट के सिद्धांत, ये सामान्य एक तरीके से जनरल गाइडलाइंस देते हैं मैनेजर्स को ताकि वो अपना जो मैनेजमेंट का काम है वो अच्छे से कर सकें। फिर फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल का मतलब है कि मैनेजमेंट के प्रिंसिपल फ्लेक्सिबल होते हैं, उनको चेंज किया जा सकता है। तो यही बात स्टेटमेंट में बोली गई थी कि मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल हैं वो रिजिड नहीं होते, रिजिड नहीं होते तो क्या होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं। तो फ्लेक्सिबल वाली जो नेचर है वो बता रहा है ये स्टेटमेंट प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट की। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
बाकी फीचर भी डिस्कस कर लेते हैं। कंटीजेंट है और मेनली बिहेवियर। कंटीजेंट का मतलब होता है कि जो प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट है, ये जो मैनेजमेंट के ये जो प्रिंसिपल है वो सिचुएशन के हिसाब से डिपेंड करते हैं। इनकी कंटीजेंट मतलब कि क्या कंडीशन है उसके हिसाब से जो प्रिंसिपल है मैनेजमेंट के वो डिपेंड करेंगे, उसके हिसाब से हम उनको चेंज करेंगे। फिर है मेनली बिहेवियर की बिहेवियर के मतलब एक तरीके से डिपेंड करते हैं, ये मेनली बिहेवियर नेचर में होते हैं। ये नहीं कि बहुत एक, जो बात बोल दी उसके अंदर वही एक्चुअल में होगी, वो बिहेवियर नेचर के होते हैं। Next question number 17, which technique of scientific management violates Fayol's principle of equity. अब देखो जो हम बात करते हैं मैनेजमेंट के प्रिंसिपल की, तो दो कैटेगरी आती हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिंसिपल होते हैं और एक साइंटिफिक मैनेजमेंट की कैटेगरी है। तो ये जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है इसके पूछे गए, इसकी हम कुछ तो इसके हम सिद्धांत पढ़ते हैं, प्रिंसिपल पढ़ते हैं और कुछ टेक्निक पढ़ते हैं जिनको हम हिंदी में बोलते हैं पद्धतियाँ। तो यहाँ पर हमें मैनेजमेंट की, साइंटिफिक मैनेजमेंट की टेक्निक दे रखी है और हमसे पूछा गया है कि ये वोलेट करती है, मतलब एक तरीके से तोड़ती है फ्योल के प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी। जो फ्योल है, फोर्टीन प्रिंसिपल है फ्योल के, हेनरी फ्योल के, उसका एक प्रिंसिपल है इक्विटी। इक्विटी का मतलब है कि समानता, सबको समान ट्रीट करना हमने, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, भेदभाव नहीं करना, ये बोलता है फ्योल का जो प्रिंसिपल है इक्विटी का। अब इस इक्विटी के प्रिंसिपल को कौन सी टेक्निक जो है साइंटिफिक मैनेजमेंट की वो वोलेट करती है, तोड़ती है या उसको फॉलो नहीं करती। फर्स्ट है स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क, कि जो वर्क है वो स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए वर्क का, या फिर है motion study, differential piece wage system, या फिर मेंटल रिवॉल्यूशन। तो यहाँ पर हमें साइंटिफिक मैनेजमेंट के कुछ एलिमेंट दे रखे हैं और इनको इक्विटी को वाले जो प्रिंसिपल है उसके अगेंस्ट कौन सा पर्टिकुलर टेक्निक या प्रिंसिपल है। तो देखो स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क का क्या मतलब होता था कि जो वर्क है वो एक स्टैंडर्ड तरीके से हो, ठीक है, उसको बोलते हैं स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क। फिर है मोशन स्टडी की, जो हमने एक तरीके से क्या करना है, मोशन की स्टडी करनी है कि जो एक्स्ट्रा मोशन होते हैं, जैसे मान लो कोई एक वर्कर है वो काम करते हुए बहुत ज़्यादा मोशन कर रहा है, इतने मोशन की ज़रूरत नहीं है। जैसे मान लो कोई एक वर्कर है वो एक दीवार बना रहा है, तो वो जो एक तरीके से जो वो होती है, क्या बोलते हैं उसको, ईंट, उसको बहुत मोशन कर रहा है, उसमें कभी उसको इधर रख रहा है, कभी उसको उधर रख रहा है, तो इससे क्या होता है बहुत ज़्यादा टाइम वगैरह चीज़ वेस्ट होती है। तो हमने क्या करना है, मोशन स्टडी करना है और ये जो मोशन एक वर्कर ले रहा है, एक एम्प्लॉय ले रहा है कोई काम को करने में, उनको कम से कम करना है। तो ये मोशन स्टडी बोलती है ऐसी बात। नेक्स्ट है डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम। इसमें क्या बोला गया, इसमें बोला गया कि जो जो भी वर्कर्स हैं उनको दो कैटेगरी में बांटना है। एक बांटना है एक एफिशिएंट वर्कर जो अच्छे से काम कर रहे हैं और एक इनएफिशिएंट वर्कर्स। अब ये जो इनएफिशिएंट वर्कर्स हैं इनको तो हमने क्या करना है, कम सैलरी देनी है क्योंकि कम अच्छे से काम कर रहे हैं, और एफिशिएंट है इनको अच्छे से सैलरी देनी है। तो एक तरीके इसको बोला डिफरेंशियल, डिफरेंस करना है हमने पीस वेज सिस्टम को। तो अब देखो फेयोल ने क्या बोला कि सारे कर्मचारियों को समान ट्रीट करना है, इक्विटी, लेकिन यहाँ पर जो साइंटिफिक टेक्निक है इसमें क्या बोला गया कि जो वेजेज हैं, जो मजदूरी है, वो अलग-अलग देनी है। जो अच्छे से काम कर रहा है उसको ज़्यादा देनी है, जो अच्छे से काम नहीं कर रहा है उसको कम देनी है। तो ये जो, अ, एक टेक्निक है ये फेयोल के जो प्रिंसिपल है इक्विटी का उसको वोलेट कर रही है, उसके अगेंस्ट बात बोल रही है। तो यही हमसे पूछा गया था, ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर भी मैच करनी है लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ। यहाँ पे district commission, state commission, national commission और सुप्रीम कोर्ट। देखो ये पहले भी एक क्वेश्चन आया है, यहाँ पर हमें लिमिट दे रखी है कि कितने तक का जुडिक्शन होता है डिस्ट्रिक्ट में, स्टेट में और नेशनल में। तो डिस्ट्रिक्ट में क्या होता, कहाँ तक होता है? डिस्ट्रिक्ट में होता है जहाँ पर जो अमाउंट है वो वन करोड़ रुपीज से कम हो, तो डिस्ट्रिक्ट कमीशन आ जाएगा अप टू वन करोड़। उसके बाद स्टेट जहाँ पर एक करोड़ से दस करोड़ के बीच में हो, नेशनल कमीशन जहाँ पर दस करोड़ से ज़्यादा हो, और सुप्रीम कोर्ट जहाँ पर हम जो नेशनल कमीशन है इसके अगेंस्ट शिकायत कर सकते हैं, वो आता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो हम ऑप्शन मैच करें तो ए के साथ मैच हो रहा था हमारा थ्री, ए के साथ थ्री, और स्टेट कमीशन मैच हो रहा था हमारा फर्स्ट के साथ है ना, वन से टू, तो बी के साथ वन, दोनों में मैच हो रहा है, नेक्स्ट भी मैच करना पड़ेगा। डी मैच हो रहा था हमारा टू के साथ, तो डी टू के साथ हो रहा था, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है सोशल इन्वायरमेंट इंक्लूड्स, कि जो सोशल इन्वायरमेंट है उसके अंदर क्या इंक्लूड होगा, कंजप्शन हैबिट हो एंड लाइफ एक्सपेक्टेशन। देखो सोशल इन्वायरमेंट क्या है, जब हम बात करते हैं बिजनेस इन्वायरमेंट की तो मैंने बताया ना कुछ मैक्रो फैक्टर्स होते हैं, मैक्रो इन्वायरमेंट, उसके अंदर आता था क्या, PESTLE, P E S T L E. तो यहाँ पर पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और एस मीन्स सोशल, कि सोशल इन्वायरमेंट, सोसाइटी, समाज से रिलेटेड जो इन्वायरमेंट है वो आता है सोशल इन्वायरमेंट में। अब इस सोशल इन्वायरमेंट में क्या इंक्लूड करेंगे हम, कंजप्शन हैबिट और लाइफ एक्सपेक्टेशन की जो कंज्यूमर्स हैं उनकी हैबिट, उनकी क्या आदत है, उनकी लाइफ एक्सपेक्टेशंस, जो एक्सपेक्ट, जो लाइफ की जो एक्सपेंड, क्या बोलते हैं इसको, सॉरी, एक्सपेक्टेंसीज जो हैं वो क्या है। नेक्स्ट है मनी सप्लाई इन इकोनॉमी की जो इकोनॉमी है, जो अर्थव्यवस्था है उसमें मनी की कितनी सप्लाई है। नेक्स्ट है रेट ऑफ सेविंग, कि जो सेविंग की रेट है, जो बचत करने की रेट है वो। नेक्स्ट है next new ways of producing goods, कि जो गुड्स हैं उनको प्रोड्यूस करने के नए तरीके। देखो ये जो तीनों एलिमेंट्स हैं ये रिलेटेड है इकोनॉमिक इन्वायरमेंट से, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ये सोशल इन्वायरमेंट से रिलेटेड एलिमेंट है। नेक्स्ट है question number twenty, arrange the step of controlling process in a logical sequence. जो मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन है कंट्रोलिंग, उसके स्टेप को लॉजिकली हमने अरेंज करना है सीक्वेंस में। देखो ऐसा क्वेश्चन पहले भी आ चुका है जहाँ पे एग्जाम्पल स्टेटमेंट दे रख के पूछा गया था हमसे। तो कंट्रोलिंग में हम क्या करते हैं, कंट्रोलिंग में हम सबसे पहले स्टैंडर्ड डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, फिर स्टैंडर्ड के बाद हम क्या करेंगे, हम देखेंगे हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या है। फिर आएगा मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। फिर जब हमने देख लिया एक्चुअल क्या है, फिर हम कंपैरिजन करेंगे इन दोनों का, comparison of actual with standards. Comparison के बाद हम देखेंगे कि क्या एक डिफरेंस है, कि मान लो हमने म-, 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 देखा था कि 10 लाख की सेल करनी है और एक्चुअल में 8 लाख की सेल हुई, तो दे-, डिफरेंस देख लिया हमने, 2 लाख का डिफरेंस है, तो एनालाइज करेंगे हम डेविएशन को कि डेविएशन क्यों हुए। फिर जब हमें पता चल जाएगा क्यों हुए हैं, फिर हम जो सही एक्शन है, करेक्टिव एक्शन हैं, वो लेंगे। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 21, which element of marketing mix refer to activities that make firm product available to target customers. अब देखो मार्केटिंग मिक्स के अंदर हम चार मेन एलिमेंट पढ़ते हैं, कौन कौन से, promotion mix, place mix, price mix, product mix. अब इनमें से कौन सा एलिमेंट जो है वो फर्म के प्रोडक्ट को टारगेट कस्टमर तक पहुंचाने का काम करता है। तो देखो जो फर्म है उसने मैन्युफैक्चर किया अपना प्रोडक्ट फैक्ट्री के अंदर, कस्टमर जो है वो अलग जगह पे है, तो इसको पहुंचाने का काम कौन करेगा, पहुंचाने का काम किस में आएगा, जिसमें ट्रांसपोर्टेशन हो, जिसमें वेयर हाउसिंग हो, जिसमें स्टोरेज वाली चीज़ें हो, तो ये सारी किसके अंदर आती हैं, ये आती हैं प्लेस मिक्स के अंदर, ठीक है। तो प्लेस मिक्स जो है वो हमारा ऑप्शन नंबर 2 जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है question number 22, which quality of a leader requires that he should understand people and maintain a good human relation with them. अब देखो यहाँ पे हमसे पूछा गया है लीडर की क्वालिटी के बारे में कि इनमें से कौन सी क्वालिटी जो है एक लीडर की जो ल-, एक तरीके से जिस जो इस चीज़ में हेल्प करती है कि वो लोगों को समझे और उनके साथ एक अच्छा जो ह्यूमन रिलेशन है वो मेंटेन करे। तो यहाँ पे बोला गया है इनिशिएटिव, कम्युनिकेशन स्किल, इंटीग्रिटी या फिर सोशल स्किल। देखो जब भी हम बात होती है लोगों के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन करने की, ह्यूमन रिलेशन की जब बात होती है तो वहाँ पर आती है सोशल स्किल, कि एक किसी पर्सन के अंदर, किसी लीडर के अंदर सोशल स्किल्स जो है वो कैसी है, तब ही वो, अ, लोगों के साथ सोशली जो है वो अच्छे से एक, अ, बिहेव कर सकेगा या अच्छे रिलेशन जो है वो मेंटेन कर सकेगा, वो लोगों की ज़रूरतें जो है उनको अच्छे से समझ सकेगा या लोगों को अच्छे से समझ सकेगा। तो वो सब आते हैं सोशल स्किल के अंदर। तो हमसे पूछा गया है कौन सी क्वालिटी लीडर की जरू-, अ, ज़रूरत होती है, ज-, रिक्वायर्ड होती है, तो वो होती है सोशल स्किल्स की। बाकी बात करें इनिशिएटिव की, तो इनिशिएटिव का मतलब है कोई नया, अ, तरीका, नया चीज़ जो है वो सोचना, नया आइडिया लेके आना काम करने का। कम्युनिकेशन स्किल, सिंपल कम्युनिकेशन की जो स्किल होती है, ठीक है, ये रिलेटेड हो सकती है वुमेन से कि हम बातचीत करते हैं लोगों से, बट कम्युनिकेशन स्किल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट सोशल स्किल की बात आती है जब हम बात करते हैं लोगों को समझने की, उनके साथ अच्छे ह्यूमन रिलेशन मेंटेन करने की। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं question number 23, which of the following are the features of leadership. अब इनमें से को-, अ, पूछा गया है कौन सी फीचर्स हैं लीडरशिप की। तो देखो leadership it, uh, tries to bring change in behaviour of person, कि भाई लीडरशिप के अंदर हम, uh, ट्राई करते हैं लोगों के बिहेवियर में चेंज लाने का, तो ये काम लीडरशिप के अंदर होता है।
लीडर का क्या काम होता है? लोगों को इस तरीके से इन्फ्लुएंस करना कि उनका जो बिहेवियर है वो जैसा चाहता है वो वैसा हो सके, या वो उसी तरीके से काम करे जैसे लीडर चाहता है। तो लीडरशिप में क्या होता है, जो लोगों, लोग हैं, पर्सनस हैं, उनके बिहेवियर में चेंज लाने की ट्राई किया जाता है, कोशिश की जाती है। नेक्स्ट है it is an internal feeling. अब देखो लीडरशिप एक इंटरनल फीलिंग है, इसका कोई आ, मतलब एक तरीके से लीडरशिप का कोई इंटरनल फीलिंग के साथ कोई खास रिलेशन नहीं है, क्योंकि लीडरशिप में क्या होता है, लीडर्स होते हैं, फॉलोवर्स होते हैं, तो इनके बीच का एक तरीके से रिलेशन होता है, इनके बीच का जो इंटरेक्शंस है वो सारी चीज़ें आती हैं लीडरशिप के अंदर। तो इंटरनल की एक पर्सन है अपने अंदर ही क्या इंटरनल फील कर रहा है, वो लीडरशिप की क्वालिटी या फीचर्स नहीं हो सकती, तो बी पॉइंट नहीं आएगा। नेक्स्ट है it indicate interpersonal relationship between the leader and follower. अब देखो लीडर और फॉलोवर के बीच का रिलेशन ही तो होता है लीडरशिप, यानी कि कैसे वो आपस में आ, उनको लीड करता है, उनका नेतृत्व करता है। तो जो लीडरशिप है ये इसकी एक फीचर है कि यहाँ पर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप होता है एक लीडर के बीच में और उसके फॉलोवर्स के बीच में। Next it is a continuous process. देखो मैनेजमेंट में जो भी चीज़ें पढ़ते हैं ज़्यादातर वो सारी में ये फीचर्स तो होती है कि वो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है, क्योंकि मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं है कि एक पॉइंट पे किया और कर दिया, वो करते रहना पड़ता है। तो उसमें लीडरशिप हो, मोटिवेशन हो, ट्रेनिंग हो या कोई भी फंक्शन हो मैनेजमेंट का, वो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस तो होते ही हैं। तो ए बी ए सी और डी जो है वो राइट स्टेटमेंट है, तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री, हाँ नहीं ऑप्शन नंबर थ्री नहीं, बी नहीं आएगा, ए सी और डी, ए सी और डी, ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number twenty four, the primary aim of financial management is. अब देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड ही सवाल है कि जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, जहाँ पे फाइनेंस को मैनेज किया जाता है, उसका प्राइमरी एम जो है वो क्या होता है? फर्म का प्रॉफिट को है उसको ज़्यादा से ज़्यादा करना, फर्म की सेल्स जो है उसको मैक्सिमाइज करना, या जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी वेल्थ को मैक्सिमाइज करना, या फिर जो फर्म है उसके जो कस्टमर हैं उनके नंबर को इंक्रीज करना, उनको मैक्सिमम करना। अब देखो बातें तो सारी ही एक तरीके से पॉजिटिव हैं, हम बोल सकते हैं कि सारे एम हो सकते हैं, बट यहाँ पे हमसे पूछा गया है प्राइमरी एम कि मुख्य उद्देश्य क्या है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का या वित्तीय प्रबंध का। तो आ, बात करते हैं हम मेन मुख्य की, तो इसके अंदर आता है जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी वेल्थ को इंक्रीज करना। अब देखो अगर बात होगी शेयर होल्डर की वेल्थ की इंक्रीज की, कि जो कंपनी के मालिक हैं उनकी वेल्थ इंक्रीज हो, उनकी वेल्थ इंक्रीज होगी तो कब होगी? जब फर्म के प्रॉफिट इंक्रीज होंगे। फर्म के प्रॉफिट कब इंक्रीज होंगे? जब फर्म की सेल इंक्रीज होगी। तो ये दोनों तो इसके अंदर ही इंक्लूड होंगे। कस्टमर्स जो है वो इंक्रीज करना, अब कस्टमर ज़्यादा बढ़ेंगे तभी तो सेल ज़्यादा बढ़ेगी, सेल ज़्यादा बढ़ेगी तभी प्रॉफिट बढ़ेंगे, और ये सारी चीज़ों का रिलेशन किसके साथ है? शेयर होल्डर की वेल्थ के साथ। तो शेयर होल्डर की वेल्थ जो मैक्सिमाइज को जो मैक्सिमाइज करना प्राइमरी एम होता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है identify the market that is known as a stock exchange. उस मार्केट को आइडेंटिफाई करो जिसको हम स्टॉक एक्सचेंज बोलते हैं। अब देखो जो फाइनेंशियल मार्केट है उसको हम मेन दो कैटेगरी में बांटते हैं, कैपिटल मार्केट और एक मनी मार्केट। ठीक है, मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट दो मेन कंपोनेंट हैं किसके, फाइनेंशियल मार्केट के। अब ये जो कैपिटल मार्केट है इसकी फिर दो कैटेगरी आती है, एक आती है प्राइमरी मार्केट, एक आती है सेकेंडरी मार्केट। ये जो सेकेंडरी मार्केट है इसी को बोलते हैं हम स्टॉक एक्सचेंज। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। अभी स्टॉक एक्सचेंज में क्या होता है, अब देखो प्राइमरी में और इसमें सेकेंडरी में डिफरेंस समझो। सिंपल, पहले तो कैपिटल और मनी में, मनी मार्केट में जो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स हैं, शॉर्ट टर्म जो सिक्योरिटीज हैं उनकी डीलिंग होती है, और कैपिटल मार्केट में लॉन्ग टर्म। तो बात करें प्राइमरी और सेकेंडरी की, जब नए इशू होते हैं, मान लो एक कंपनी है, एक कंपनी उसने जब पहली बार शेयर इशू किए हैं तो वो प्राइमरी मार्केट के अंदर आएगा। फिर जब कंपनी ने शेयर इशू कर दिए तब आपस में शेयर होल्डर्स एक दूसरे को खरीद बेच रहे हैं तो वो होगा सेकेंडरी मार्केट में, इसी को स्टॉक एक्सचेंज बोलते हैं। नेक्स्ट है external sources of recruitment does not include. अब देखो जो रिक्रूटमेंट होती है, जो भर्ती होती है, उसके दो सोर्सेज होते हैं, एक होता है इंटरनल कि हम बिजनेस के अंदर से ही लोगों को लें, और एक होता है एक्सटर्नल, बाहर से लें। तो इन में से जो एक्सटर्नल सोर्स है उसके अंदर क्या इंक्लूड नहीं होगा। सबसे पहले है कैजुअल कॉलर्स। कैजुअल कॉलर्स का मतलब क्या है कि हम बाहर से कॉल कर करके कैजुअली बुला रहे हैं लोगों को, तो कैजुअल बाहर से बुला रहे हैं तो एक्सटर्नल है। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज यानी कि जो रोजगार के लिए जो एक्सचेंज होता है जहाँ पर जो रजिस्टर करवाते हैं जो अनएम्प्लॉयड पर्सन है, वहाँ से हम लोगों को ले रहे हैं एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, तो ये भी बाहर का सोर्स है। नेक्स्ट है ट्रांसफर। ट्रांसफर का मतलब क्या है कि ए डिपार्टमेंट से बी डिपार्टमेंट में ट्रांसफर कर दिया, तो बाहर से तो नहीं लेके आए, इंटरनल है, इंटरनल है तो एक्सटर्नल नहीं है, ये हो जाएगा। एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट का मतलब है न्यूज़पेपर में, में या टीवी वगैरह पे एडवर्टाइजमेंट दी, तो एडवर्टाइजमेंट किन को देंगे, बाहर वालों को देंगे, तो ये भी एक्सटर्नल सोर्स है। नेक्स्ट है प्रमोशन। प्रमोशन का मतलब क्या होता है कि एक लेवल है, उस लेवल से प्रमोट करके हमने दूसरे लेवल पे पहुंचा दिए कर्मचारी को, तो यहाँ पर जो भर्ती है वो अंदर से ही हुई है, अंदर से ही कर्मचारी को प्रमोट किया है, तो ये भी इंटरनल सोर्स है। तो सी और ई जो है वो इंटरनल सोर्स है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमसे पूछा गया था एक्सटर्नल कौन से नहीं है। नेक्स्ट लिस्ट दे रखी है, लिस्ट वन और टू, इसको हमने मैच करना है। थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं। यहाँ पे है job enrichment, organisational climate, laissez faire और ग्रेप वाइन। अब देखो जॉब इनरिचमेंट का मतलब क्या होता है। जॉब इनरिचमेंट का मतलब है कि एक जॉब है, एक काम है, उसके अंदर जो भी काम है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको बढ़ाना, उसको बोलते हैं जॉब इनरिचमेंट। कि जो लेवल है काम का या जो टास्क है उनको इंक्रीज करना, उसको जॉब इनरिचमेंट बोलते हैं। तो देखो indicate the characteristics which describe organisation, कि वो करैक्टरिस्टिक्स इंडिकेट करना जो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बता रही हैं, तो ये तो जॉब इनरिचमेंट नहीं होगा। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, देखो दो तरह के कम्युनिकेशन होते हैं, एक फॉर्मल एक इनफॉर्मल, एक औपचारिक संदेश वहन और एक अनौपचारिक संदेश वहन। तो जॉब इनरिचमेंट इनफॉर्मल कम्युनिकेशन तो नहीं हो सकती। नेक्स्ट है लीडरशिप स्टाइल, की एक लीडरशिप का स्टाइल है, लीडरशिप हम पढ़ा ना कि लीडर जो काम करता है, लीडरशिप, उस लीडरशिप का एक स्टाइल है, तो जॉब इनरिचमेंट वो भी, इनरिचमेंट वो भी नहीं है।
नेक्स्ट है concern with designing jobs that include greater variety of work content, कि जो जॉब डिजाइन से रिलेटेड एक काम है जिसके अंदर ग्रेटर वैरायटी, बहुत सारी ज़्यादा वैरायटी जो हैं वो इंक्लूड की जाती हैं काम की, तो यही होता है जॉब इनरिचमेंट। तो ए को फोर से मैच करेंगे तो ये दो ऑप्शन तो वैसे ही इंक्लूड हो गए, एक्सक्लूड हो गए सॉरी। फिर है ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट। ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट का मतलब मैंने पहले भी एक क्वेश्चन में बताया कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके बारे में चीज़ें कि वो कैसा है, उसकी करैक्टरिस्टिक्स। तो ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट क्या इंडिकेट करता है, characteristics which describe an organisation, जो एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताता है। तो बी टू से मैच, बी वन से मैच कर जाएगा, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखो आपको, आपके पास टाइम की कमी होती है पेपर में, तो आपको सारे ऑप्शन सोल्व करने की जरूरत नहीं होती। अब यहाँ से इंडिकेट हो गया, अगर आपने दो मैच कर लिए कि ऑप्शन नंबर फोर ही है तो यहाँ पे टिक करके चलना। बट अब हम क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो सारे देखेंगे। नेक्स्ट है लेजिस फेयर। अब देखो लेजिस फेयर क्या होता है, ये होता है एक लीडरशिप का स्टाइल। लीडरशिप का स्टाइल मीन्स जो लीडरशिप है उसमें अलग अलग तरह के लीडर होते हैं। एक लीडर होता है कि जो अपनी मनमर्जी से ही काम करता है, मतलब उसका जो भी डिसीजन होगा, जो निर्णय वगैरह लेगा वो अपनी मर्जी से लेगा, उसको हम बोलते हैं ऑटोक्रेटिक लीडर है ये, ठीक है। और एक होता है लीडर कि भाई जो भी उसके जो फॉलोवर्स हैं उनके साथ मिलजुल के डिसीजन ले, मतलब उनके पार्टिसिपेशन, जब भी कोई निर्णय ले तो उनकी भी बात सुने, तो वो होता है डेमोक्रेटिक। फिर एक लीडर होता है कि जो बिल्कुल फ्री छोड़ देता है कि भाई फॉलोवर जो है ना वही अपनी मर्जी से डिसीजन लेंगे, तो इसको बोलते हैं हम लेजी फेयर। तो ये जो लेजी फेयर है ये क्या है, लीडरशिप का एक स्टाइल है। नेक्स्ट है ग्रेप वाइन। ग्रेप वाइन क्या होता है, ग्रेप वाइन होता है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, ठीक है। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का ही दूसरा नाम होता है ग्रेप वाइन, जिसको हम बोलते हैं अंगूरी लता शायद हिंदी में सही बोलते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number twenty eight, dash refers to vertical shifting of employees in an organisation. अब देखो वर्टिकल शिफ्टिंग, एम्प्लॉइज जो है कर्मचारी है उनको हम शिफ्ट कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन में। एक कर सकते हैं वर्टिकली, वर्टिकली का मतलब है ऊपर या नीचे, ठीक है। एक होता है हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली का मतलब है इस ए, ए, एक पर्टिकुलर सेम लेवल के डिपार्टमेंट से दूसरे सेम लेवल के। अब देखो जब हम बात करते हैं ट्रांसफर की, ट्रांसफर का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर ए डिपार्टमेंट से बी डिपार्टमेंट में ट्रांसफर कर दिया सेम पोजीशन पे, उसको बोलेंगे ट्रांसफर। फिर एक होता है vertical, vertical transfer, vertical shifting. इसका मतलब है कि यहाँ पे ए वाला नीचे लेवल पे था, उसको ऊपर वाले लेवल पे बी लेवल पे पहुंचा दिया, इसको बोलते हैं प्रमोशन। इसका अपोजिट, अपोजिट होता है डिमोशन, यानी कि ऊपर वाले बी डिपार्टमेंट से नीचे वाले पे शिफ्ट कर दिया, वो अच्छे से काम नहीं कर रहा था तो उसको बोलते हैं डिमोशन। अब यहाँ पे बोला गया है वर्टिकल शिफ्टिंग बताओ, तो ट्रांसफर तो नहीं होगा, हॉरिजॉन्टल होता है ये, प्लेसमेंट भी नहीं होता, इंटरव्यू भी नहीं होता, प्रमोशन हो जाएगा। अगर यहाँ पे डिमोशन होता तो वो भी होता, बट यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है तो प्रमोशन को सिलेक्ट करेंगे, ऑप्शन नंबर वन जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है question number 29, process which provide for learning opportunity that help employee growth is. अब देखो वो प्रोसेस बतानी है जो, जो कर्मचारी हैं, एम्प्लॉइज हैं, उनको लर्निंग की, सीखने की अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती है, ठीक है, लर्निंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है जिससे कि जो एम्प्लॉइज है उनकी ग्रोथ होती है, एम्प्लॉय की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। तो ये क्या है, एजुकेशन है, डेवलपमेंट है, ट्रेनिंग है, एजुकेशन या फिर ट्रेनिंग है। अब देखो जब बिजनेस के एम्प्लॉयज़ के पर्सपेक्टिव से बात आती है तो दो चीज़ें आती हैं, एक आती है ट्रेनिंग और एक होता है डेवलपमेंट। तो ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में क्या मेन डिफरेंस है ये क्लियर होना चाहिए। ट्रेनिंग का मतलब है कोई काम करना सिखा रही है जस्ट उसे, और डेवलपमेंट का मतलब है ओवरऑल उस एम्प्लॉय की डेवलपमेंट, कि उसको सारी स्किल्स नॉलेज जो है जो भी है उसकी उसमें इंक्रीज किया जाना। तो ओवरऑल जो ग्रोथ कर रहे हैं एक एम्प्लॉय की वो होता है डेवलपमेंट। तो ऑप्शन नंबर टू जो है डेवलपमेंट हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है identify the following under whose overall administrative control SEBI functions. जो सेबी है securities and exchange board of India, वो किसके अंडर काम करता है? Ministry of corporate affairs, home affairs, finance या फिर एक्सटर्नल अफेयर्स। तो जो सेबी है वो काम करता है ministry of finance, government of India. Option number three हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये सिंपल फैक्चुअल क्वेश्चन है, फैक्ट्स से रिलेटेड है कि भाई सेबी किसके अंडर काम करता है वो आपको पता होना चाहिए, इसमें समझाने वाली कुछ चीज़ नहीं है। नेक्स्ट लिस्ट दे रखी है, दो लिस्ट हमने इनको मैच करना है। यहाँ पर लिस्ट वन में दे रखे हैं हमें प्रोडक्ट्स की कैटेगरी, जो उत्पाद होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं, उनकी अलग अलग कन्वीनियंस प्रोडक्ट हैं, शॉपिंग प्रोडक्ट हैं, स्पेशलिटी प्रोडक्ट हैं, नॉन ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स हैं, और साथ में इनके बारे में कुछ कुछ फीचर्स दे रखी हैं। तो हमने लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है। तो सबसे पहले है हमारे पास कन्वीनियंस प्रोडक्ट। कन्वीनियंस प्रोडक्ट कौन से प्रोडक्ट होते हैं? वो प्रोडक्ट कन्वीनियंस जो एक तरीके से इजीली हमें अवेलेबल हो जाते हैं, जिनको हम बार बार ख़रीदते हैं। जैसे हमारे आसपास की जो किराना स्टोर्स होते हैं उनसे जो प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाएँ जिनको हम बार बार ख़रीदते हैं। जैसे मान लो कोई बिस्किट के पैकेट्स हैं छोटे, कोई शैम्पू वगैरह के पाउच हैं, ये कन्वीनियंस वाले प्रोडक्ट जो कन्वीनियंटली हमारे आसपास मिल जाते हैं, जिनको हम बार बार डेली लाइफ में जो है यूज करते हैं और बार बार इनको फ्रिक्वेंटली ख़रीदते हैं, वो होते हैं कन्वीनियंस प्रोडक्ट। फिर आते हैं शॉपिंग प्रोडक्ट्स। शॉपिंग प्रोडक्ट्स कौन से प्रोडक्ट होते हैं? ये वो प्रोडक्ट हैं जो एक तरीके से, जैसे कि हम एग्जांपल लें कि जैसे कपड़े वगैरह हैं, तो ये आते हैं शॉपिंग प्रोडक्ट के अंदर, जिनमें हम थोड़ा सा टाइम लगाते हैं खरीदने में, थोड़ा बहुत कंपैरिजन भी करते हैं प्रोडक्ट्स का, वो ये मतलब इन कंपैरिजन टू कन्वीनियंस इनमें थोड़ा ज़्यादा टाइम डिवोट करते हैं परचेजिंग के टाइम में। कन्वीनियंस तो बिल्कुल गए सीधे शॉप पे और खरीद ली। शॉपिंग प्रोडक्ट में हम थोड़ा देखते हैं, थोड़ा कंपैरिजन करते हैं, वो शॉपिंग प्रोडक्ट आते हैं। फिर इसके बाद आते हैं स्पेशलिटी प्रोडक्ट। अब ये स्पेशलिटी प्रोडक्ट कौन से होते हैं? ये बिल्कुल स्पेशल, जिनमें बहुत बड़ी अमाउंट जो है वो हमें खर्च करनी पड़ती है, वो आते हैं स्पेशलिटी प्रोडक्ट। इनमें हम कोई स्पेशल ब्रांड का ही प्रोडक्ट खरीदते हैं जनरली। जैसे कि मान लो हमें कोई बाइक खरीदना है या कोई गाड़ी वगैरह खरीदनी है, कार वगैरह खरीदनी है, तो वो आएंगे स्पेशलिटी प्रोडक्ट में। वहाँ पे हमें पहले से डिसाइड होगा किस ब्रांड का खरीदना है, ये ब्रांड हमारा फेवरेट है, उसके हिसाब से खरीदते हैं। तो उनमें और भी ज़्यादा टाइम लगता है और पर्टिकुलर ब्रांड स्पेसिफिक ये चीज़ें जो हैं वो खरीदी जाती हैं, वो स्पेशलिटी प्रोडक्ट होते हैं। नेक्स्ट आते हैं non durable product. Non durable product का मतलब होता है वो प्रोडक्ट जिनको जो लंबे टाइम तक ड्यूरेबल नहीं हो सकते, जो लंबे टाइम तक नहीं चल सकते, इनको एक दो टाइम ही हम यूज कर सकते हैं। जैसे मान लो एक है फर्नीचर, फर्नीचर को हम लॉन्ग टाइम तक यूज कर सकते हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें कोई खाने पीने की चीज़ है तो वो एक दो टाइम के लिए यूज होगी, फिर उसके बाद वो ख़त्म हो जाएगी या उसको लंबे टाइम तक यूज नहीं किया जा सकता, तो वो नॉन ड्यूरेबल प्रोडक्ट होंगे। ओ सॉरी, ड्यूरेबल प्रोडक्ट जिनको लंबे टाइम तक यूज किया जा सकता और नॉन ड्यूरेबल जिसको एक दो टाइम के लिए ही यूज किया जाए वो नॉन ड्यूरेबल। तो यहाँ पर हमें मैच करना है इनको कन्वीनियंस प्रोडक्ट कौन से होंगे, जिनको कंज्यूम करें एक या फ्यू यूजेज में नहीं, वो तो नॉन ड्यूरेबल प्रोडक्ट होंगे। जिनके प्रति ब्रांड लॉयल्टी जो है वो ज़्यादा होती है, तो ब्रांड लॉयल्टी किन के प्रति ज़्यादा होती है, स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स में। परचेज फ्रिक्वेंटली, जिनको बार बार खरीदा जाता है, तो जिनको बार बार खरीदा जाता है वही होते हैं कन्वीनियंस प्रोडक्ट। फिर बात करें शॉपिंग प्रोडक्ट की, तो शॉपिंग प्रोडक्ट्स जिनमें ज़्यादा कंसिडरेबली ज़्यादा टाइम एक जो बायर है वो डिवोट करता है वो शॉपिंग प्रोडक्ट होंगे। स्पेशलिटी की बात होगी जो ब्रांड जिनमें ब्रांड लॉयल्टी ज़्यादा होती है और नॉन ड्यूरेबल जिनका कंजप्शन एक या दो बार में हो जाता है। तो ऑप्शन हम मैच करें तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है प्लानिंग इज परवेसिव बिकॉज. अब देखो यहाँ पे प्लानिंग की एक फीचर्स दे रखी है, नेचर की बात करें कि प्लानिंग जो है वो परवेसिव होती है। परवेसिव का मतलब क्या होता है कि हर जगह पे हमें प्लानिंग करनी पड़ती है, जैसे कि गवर्नमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, या मैनेजमेंट के सारे लेवल्स जो हैं हर जगह पे प्लानिंग जो है वो की जाती है। तो प्लानिंग परवेसिव है। क्यों है प्लानिंग परवेसिव? क्योंकि it is required in setting specific goals, कि भाई इसकी ज़रूरत होती है हमें स्पेसिफिक गोल बनाने के लिए, या फिर it is required at all level of management की ये हर मैनेजमेंट के हर लेवल पे ज़रूरी होती है। तो सीधी सी बात है, परवेसिव है तो मैनेजमेंट के हर लेवल पे ज़रूरी है, इसलिए ये परवेसिव है। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं question number thirty three, identify the trend in the stock market when equity shares are more easily sold even at a higher prices. अब देखो यहाँ पे हमें स्टॉक मार्केट की कुछ टर्म दे रखी है, जैसे बीरिश, बुलिश, हॉर्स ट्रेडिंग, बदला। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि स्टॉक जब जो इक्विटी शेयर्स हैं उनको आसानी से बेचा जा सके हायर प्राइसेस पे भी, तो ये इसको हम किस टर्म से डिफाइन करेंगे, बीरिश, बुलिश, बदला या फिर हॉर्स ट्रेडिंग। अब देखो दो मेन टर्म होती है स्टॉक मार्केट में, एक होती है बुलिश, एक होता है बीरिश। इन दोनों का मतलब समझना जरूरी है। बीरिश का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जो इन्वेस्टर है वो एक तरीके से पैसिमिस्टिक है। पैसिमिस्टिक का मतलब है कि नकारात्मक सोच वाला, कि भाई जो स्टॉक के प्राइसेज हैं वो इन फ्यूचर में कम होंगे, उसको बोलते हैं बीरिश। और बुलिश का मतलब होता है कि जो इन्वेस्टर है वो ऑप्टिमिस्टिक है कि यानी कि एक तरीके से पॉजिटिव थिंकिंग वाला है कि जो मार्केट में जो प्राइसेज हैं वो इंक्रीज होंगे। तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि ज़्यादा प्राइसेस पे बेचता है, हायर प्राइसेस पे जो है वो आसानी से बेच सकता है, तो ये होगा बुलिश। ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मैच दे, दे रखे हैं, लिस्ट दे रखी है, लिस्ट फर्स्ट को सेकंड के साथ मैच करना है। यहाँ पे कुछ टर्म दे रखी है जैसे एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर है, क्वालिटी है, लेबर टर्नओवर है, लिक्विडिटी है। इनका मतलब पता होना चाहिए। एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर सीधा सी बात है, एडवर्टाइजमेंट पे खर्चा, क्वालिटी, लेबर टर्नओवर का मतलब क्या होता है कि लेबर का जो टर्नओवर है कि लेबर कितनी जल्दी छोड़ के जा रही है हमारे बिजनेस को, कितने वो टर्नओवर, उसको बोलते हैं लेबर टर्नओवर। लिक्विडिटी, लिक्विडिटी का मतलब आप सबको पता ही होगा, लिक्विडिटी क्या होती है कि जो शॉर्ट टर्म में कंपनी के पास आ, की जो पोजीशन है, लिक्विडिटी एक शॉर्ट टर्म की जो लाइबिलिटीज़ हैं उनको पे करने की कैपेसिटी जो फर्म की वो होती है लिक्विडिटी। तो अब यहाँ पे हमें मैच करना है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अब देखो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ह्यूमन जो रिसोर्सेज है उनको मैनेज करना, ये किसमें, इस किससे रिलेटेड है, ये लेबर से रिलेटेड है, तो इसको मैच कर देंगे सी को फर्स्ट के साथ, सी को फर्स्ट के साथ मैच करना है, ठीक है। उसके बाद है फाइनेंस और अकाउंटिंग। देखो फाइनेंस और अकाउंटिंग, फाइनेंस या अकाउंटिंग से रिलेटेड चीज़ें क्या है यहाँ पे, यहाँ पे है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी फाइनेंस से रिलेटेड टर्म है ना, कि फाइनेंस में हमारी अकाउंटिंग फाइनेंस से रिलेटेड है। नेक्स्ट है मार्केटिंग। मार्केटिंग किससे रिलेटेड, मार्केटिंग के अंदर ही एडवर्टाइजमेंट होती है, तो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर, मार्केटिंग। क्वालिटी की बात करें तो प्रोडक्शन पे हम प्रोडक्शन करते टाइम किस पे फोकस करते हैं, क्वालिटी पे, कि अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्शन हो, क्वालिटी इंक्रीज करें प्रोडक्शन की, तो बी को फोर के साथ मैच कर लेंगे। तो बी को फोर के साथ मैच करना है, ए को मैच करना था थ्री के साथ, ओके, और डी को टू के साथ। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which technique of scientific management violates unity of command. अब देखो जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है उसकी टेक्निक्स हैं, वो कौन सी टेक्निक है जो जो प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ कमांड। देखो दो प्रिंसिपल मतलब फोर्टीन प्रिंसिपल जो हैं वो हम पढ़ते हैं मैनेजमेंट के, जो हेनरी फेयोल ने दिए थे, उसमें से एक प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ कमांड, कि जो कमांड है वो एक ही बंदे से मिलनी चाहिए, कि कमांड में यूनिटी होनी चाहिए, जिसको हिंदी में बोलते हैं आदेश की एकता, कि जो आदेश है वो एक ही बंदे से, ऑर्डर जो है वो एक ही बंदे से मिलना चाहिए, उसको बोलते हैं यूनिटी ऑफ कमांड। तो ये जो प्रिंसिपल है ये कौन सी, मतलब इस प्रिंसिपल को कौन वोलेट करता है, कौन सी टेक्निक साइंटिफिक मैनेजमेंट की वोलेट करती है, तोड़ती है। Time study, standardization of work, functional foremanship या simplification of work. Time study यानी कि जहाँ पे हम टाइम की स्टडी करते हैं कि किस काम को करने में कितना टाइम लगेगा, उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, ये सारे टाइम स्टडी के अंदर आता है। स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क, इसका हमने पहले भी डिस्कस किया कि वर्क जो है वो एक स्टैंडर्डाइज्ड मैनर में काम हो। फंक्शनल फोरमैनशिप, ये इंपॉर्टेंट है। फंक्शनल फोरमैनशिप क्या है, क्रियात्मक, क्रियात्मक फोरमैनशिप जिसको हिंदी में बोलते हैं। फंक्शनल फोरमैनशिप में जो साइंटिफिक मैनेजमेंट की टेक्निक है इसके अंदर क्या किया गया, इसके अंदर दो कैटेगरी बनाई गई, एक तो प्लानिंग से रिलेटेड और एक प्रोडक्शन से रिलेटेड। कि प्लानिंग के नीचे फिर चार आ, काम करेंगे, चार इंस्पेक्टर्स काम करेंगे और ऐसे ही प्रोडक्शन से रिलेटेड भी चार इंस्पेक्टर काम करेंगे, फिर इनके नीचे जो है वो वर्कर्स काम करेंगे। तो ये चार इंस्पेक्टर, ये चार इंस्पेक्टर इनके ऊपर नजर रखेंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो वर्कर्स हैं इनके ऊपर ऑर्डर देने वाले यहाँ पर चार और चार आठ लोग हो गए ऑर्डर देने वाले, लेकिन यूनिटी ऑफ कमांड क्या कहता है कि एक बंदे को एक ही पर्सन से ऑर्डर मिलने चाहिए। तो इस फंक्शनल फोरमैनशिप ने क्या किया, ये जो यूनिटी ऑफ कमांड का जो सिद्धांत था, जो प्रिंसिपल था, इसको वॉयलेट किया, इसको तोड़ा। तो यही हमसे पूछा गया था। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number thirty six, identify the correct sequence of first five step of staffing process. जो स्टाफिंग की प्रोसेस है उसके पहले पाँच स्टेप को हमने आइडेंटिफाई करना है और ओ सॉरी आइडेंटिफाई क्या करना है, उनको सीक्वेंस में अरेंज करना है। तो देखो स्टेप्स दे रखे हैं, एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट की, कितने लोगों की मैन पावर की ज़रूरत है उसको एस्टिमेट करना, रिक्रूटमेंट करना, फिर ट्रेनिंग और डेवलपमेंट, उनको ट्रेनिंग या डेवलपमेंट करना, प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन और सिलेक्शन। अब देखो सबसे पहले हम जब बात करते हैं स्टाफिंग प्रोसेस की, स्टाफिंग का मतलब क्या होता है, पूरा एक तरीके से जो जिन लोगों की ज़रूरत है उनको बिजनेस के अंदर लेके आना, उनकी भर्ती करना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि कितने लोगों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले आएगा estimating the man power requirement, कि कितने लोगों की ज़रूरत है उसको एस्टिमेट किया। फिर एस्टिमेशन के बाद क्या करेंगे, रिक्रूटमेंट करेंगे, ठीक है। रिक्रूटमेंट का मतलब होता है भर्ती करना। अब इस भर्ती में क्या होगा, हम उनको एप्लीकेशन देंगे, एक तरीके से एप्लीकेशन क्या, उनको एडवर्टाइजमेंट देंगे कि भाई हमारे इतने लोगों की ज़रूरत है, इस इस लेवल और स्किल की हमें ज़रूरत है, कि जिनके पास हो उन लोगों की ज़रूरत है, तो वो होता है रिक्रूटमेंट। फिर रिक्रूटमेंट उनके जो जो लोग अप्लाई करेंगे उनको हम सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा बेस्ट है। वो सिलेक्शन की फिर अलग तरीके होते हैं, टेस्ट लेंगे, इंटरव्यू लेंगे, वो सारी चीज़ें करेंगे। तो पहले क्या किया, ए पॉइंट पे हमने मैन पावर कितने लोगों की ज़रूरत है उसको एस्टिमेट किया, फिर रिक्रूटमेंट करी और फिर सिलेक्शन किया। फिर सिलेक्शन के बाद हम उनको जो भी जिस भी पर्टिकुलर जगह के लिए सिलेक्ट किया है वहाँ पे उनको प्लेस करेंगे, ठीक है, उसको बोलते हैं प्लेसमेंट। और ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन का मतलब है कि उनको हम मिलवाएंगे, उनको बताएंगे कि यहाँ पे ये काम करना है, ये ये आपके सीनियर है, ये ये आपके जूनियर हैं, ये ये आपके कलीग हैं, तो उसको बोलते हैं ओरिएंटेशन। यानी कि एक तरीके से उसका इंट्रोडक्शन करवाना पूरे बिजनेस के अंदर, ऑफिस के अंदर, वो ओरिएंटेशन होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उनको जब भी ट्रेनिंग वगैरह की डेवलपमेंट की ज़रूरत है तो वो प्रोवाइड करेंगे। एक मिनट, कुछ वो हो गया ना सीक्वेंस। देखो सबसे पहले क्या था, एस्टिमेशन पावर, ठीक है, उसके बाद रिक्रूटमेंट, उसके बाद सिलेक्शन, उसके बाद प्लेसमेंट और उसके बाद फिर ट्रेनिंग। तो A B E D C, option number three हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है question number thirty seven, select from the following who is considered risk taker. इनमें से हमने उसको सेलेक्ट करना है जो रिस्क टेकर है, यानी कि जो ज़्यादा रिस्क लेता है। मैनेजर, कस्टमर, गवर्नमेंट, एंटरप्रेन्योर। तो देखो मैनेजर, कस्टमर, गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा रिस्क लेता है एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर कौन होता है? जो बिजनेस का एक नया आइडिया लेके आता है। तो कोई भी बंदा बिजनेस कर रहा है, ख-, ख-, अपना एक छोटे से आइडिया से बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, तो सबसे ज़्यादा रिस्क लेने वाला वही बंदा होगा, उसको बोलते हैं एंटरप्रेन्योर होता है जो रिस्क टेकर। नेक्स्ट है according to which principle of management, management के कौन से प्रिंसिपल के according organisation should have a chain of authority, कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक अथॉरिटी की चेन होनी चाहिए, एंड कम्युनिकेशन, यानी कि कम्युनिकेशन की और अथॉरिटी की एक चेन होनी चाहिए, that run from top to bottom and should be followed by manager and the subordinate. अब देखो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल है उनमें से कौन सा प्रिंसिपल बोलता है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक चेन होनी चाहिए। किसकी चेन? अथॉरिटी की और कम्युनिकेशन की, कि भाई अथॉरिटी अधिकारों की और कम्युनिकेशन बातचीत करने के लिए। और ये जो चेन है वो चलती है टॉप से बॉटम की तरफ, और सारे जो मैनेजर हैं और जो सबॉर्डिनेट्स हैं या जो अधीनस्थ हैं वो इसको फॉलो करते हैं। तो इस चेन को कौन सा प्रिंसिपल में बोली गई? सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन में, subordination, uh, of individual, uh, subordination of individual interest to general interest, कि जो व्यक्तिगत इंटरेस्ट है, व्यक्तिगत जो, अ, हम ब-, बोल सकते हैं फ़ायदा है, वो जनरल इंटरेस्ट के कंपैरिजन में नीचे रखा जाएगा, या फिर स्केलर चेन या फिर एस्पेरिट डी कॉर्प्स। तो अब देखो जो स्केलर चेन है, नाम में ही है स्केलर चेन, ये बोलती है कि एक चेन होनी चाहिए जिसके, जिसके थ्रू जो मतलब, अ, पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लेवल होंगे कि टॉप पे होगा कोई, फिर बॉटम पे होगा, इनके बीच में होंगे अलग अलग, और जो भी बातचीत होगी, कम्युनिकेशन होगा, इस चेन के थ्रू ही होगा। ठीक है, सारे मैनेजर और सबॉर्डिनेट इसको फॉलो करेंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं question number thirty nine, arrange the channel of distribution in order for a consumer, uh, product. अब देखो कंज्यूमर प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग हमने चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है, यहाँ पे इनको अरेंज करना है। कंज्यूमर है, रिटेलर है, होलसेलर है, प्रोड्यूसर है। तो कोई भी प्रोडक्ट पहले प्रोड्यूसर है उसने बनाया, उससे कहाँ जाएगा? होलसेलर के पास जाएगा, होलसेलर से जाएगा रिटेलर के पास और फाइनली फिर कंज्यूमर के पास। तो हमारा सीक्वेंस होगा D C B A, D C B A, option number two जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। यहाँ पे लिस्ट दे रखी है, दो लिस्ट दे रखी है, इनको मैच करना है। तो देखो फर्स्ट लिस्ट में दे रखे हैं treasury bill, commercial paper, call money, certificate of deposit. सारे जो अपनी जो मनी मार्केट होती है ना उसके इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं और इनके बारे में कुछ कुछ बातें हैं। Mob-, uh, mobilise large amount of money, maturity period जो है वो एक दिन से पंद्रह दिन, मैच्योरिटी पीरियड्स पंद्रह दिन से एक साल और इशूड बाय आरबीआई। तो देखो ट्रेजरी बिल क्या होते हैं? ट्रेजरी बिल जो आरबीआई जारी करता है, इशू करता है गवर्नमेंट के बिहाफ पे, कि जब भी गवर्नमेंट को पैसे की ज़रूरत होती है तो वो ट्रेजरी बिल इशू करवाती है आरबीआई के द्वारा। ठीक है, तो आरबीआई गवर्नमेंट के बिहाफ पे इशू करता है ट्रेजरी बिल को। तो ए को मैच करेंगे फोर के साथ, ए को फोर के साथ मैच करेंगे तो ये दो ऑप्शन तो कट ही जाएंगे। उसके बाद है कमर्शियल पेपर। कमर्शियल पेपर क्या होते हैं? कमर्शियल पेपर जो कॉर्पोरेट्स हैं, जो कंपनीज हैं, वो अपनी फाइनेंस की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए कमर्शियल पेपर्स जो है वो जारी करती हैं। ये अनसिक्योर्ड होते हैं। अनसिक्योर्ड यानी कि इन पे सिक्योरिटीज़ वगैरह नहीं होती। अ, किसी, जैसे हम बोलते हैं ना कि गिरवी रखा हुआ है, कुछ सिक्योरिटी है, तो अनसिक्योर्ड कमर्शियल पेपर जो है वो बड़ी-बड़ी कंपनियां जारी करती हैं अपनी शॉर्ट टर्म की जो पैसे की ज़रूरत है उसको फुलफिल करने के लिए। और इनका जो मैच्योरिटी टाइम पीरियड है वो भी एक साल के विदिन ही होता है, यानी कि शॉर्ट टर्म होते हैं तो एक साल के विदिन ही होगा। तो ये होते हैं जिनकी मैच्योरिटी पीरियड पंद्रह दिन से लेके एक साल तक के बीच होता है कमर्शियल पेपर। तो बी को थ्री से मैच करेंगे, बी को थ्री से मैच करना है। नेक्स्ट है कॉल मनी। कॉल मनी बिल्कुल शॉर्ट टर्म के लिए अगर पैसे की ज़रूरत है तो वो कॉल मनी का यूज होता है। तो कॉल मनी होती है ज-, जिनका मैच्योरिटी पीरियड एक से पंद्रह दिन के बीच होता है कॉल मनी। तो ऑप्शन तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री तो आ गया answer. But certificate of deposit क्या होते हैं? ये जो बैंक्स हैं उनको, अ, जब लार्ज अमाउंट ऑफ पैसे की, अ, मोबिलाइजेशन की ज़रूरत होती है तो, अ, जो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट वो यूज करते हैं उसको बोलते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, जहाँ पर मोबिलाइज किया जाता है लार्ज अमाउंट ऑफ मनी। ये भी शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट ही होते हैं। तो डी को फर्स्ट के साथ मैच करेंगे, ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दे रखी है, आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। अब देखो यहाँ पे हमें पैसेज दे रखा है, इस पैसेज से आगे वाले जो पांच क्वेश्चन है वो बनेंगे। एक बार हम, अ, इस पैसेज को डिटेल में ध्यान से अच्छे से समझेंगे, पढ़ेंगे और इससे फिर आगे वाले क्वेश्चन जो वो आसानी से सोल्व हो जाएंगे। बिजनेस से रिलेटेड ये बिजनेस स्टडीज़ का पेपर, क्वेश्चन, पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो इस पैसेज में क्या है, सबसे पहले रोहन है, is the head boy of Ethos public school. अब देखो रोहन नाम का एक लड़का है जो हेड बॉय है अपने स्कूल का। The school is going to hold a COVID vaccination camp for student of age group twelve to fourteen years in a month of May. अब देखो क्या हो रहा है, स्कूल में एक कैंप हो रहा है वैक्सीनेशन का, कोविड वैक्सीनेशन का, और जो स्टूडेंट बारह से चौदह साल के बीच में है उनको मई में एक ऐसे जो ये वैक्सीनेशन है वो करवाना है। तो अब क्या है कि the entire perfection, prefectorial board is given the duties for the event under the leadership of Rohan. तो रोहन जो हेड बॉय था उसको लीडर बना दिया इस पूरे फंक्शन के लिए, मतलब पूरे इवेंट के लिए। अब अ, अ, रोहन ने क्या करना है, सारी चीज़ को मैनेज करना है। तो उसने क्या किया, रोहन ने शॉर्ट लिस्ट कर दी कुछ एक्टिविटी कि भाई ये, ये काम करना है। सबसे पहले उसने क्या किया, आइडेंटिफाई किए स्टूडेंट्स जो एलिजिबल हैं वैक्सीनेशन के लिए under twelve to fourteen year age, यानी कि जो बारह से चौदह साल के बच्चे हैं उनको पहचाना, उनको आइडेंटिफाई किया जिनको वैक्सीनेशन जो है, सॉरी, जिनको वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवाना है। नेक्स्ट, अ, उसने क्या काम किया, obtaining Aadhaar card for registration of the student on COVID vaccination camp. फिर जो आधार कार्ड है, अ, वो लिए उन बच्चों से रजिस्ट्रेशन के लिए। देन उसके बाद कंसेंट लेटर्स ऑफ पेरेंट्स की पेरेंट्स से कंसेंट लेटर लेना है, यानी कि उसने अपना जो सारा काम है उसको तीन ऐसे पार्ट्स में, एक्टिविटीज़ में डिवाइड किया।
He further divided the execution part, फिर यानी कि फिर जो एग्जीक्यूशन एक्चुअल में एग्जीक्यूट कर रहा था जो काम, उसको भी उसने आगे आगे पार्ट्स में डिवाइड किया। तो later he group the similar nature activity into different unit, यानी कि अब जैसे देखो उसने ये मेन तीन काम थे, इसके अंदर फिर आगे जो फर्दर काम थे, जो एक जैसे काम थे, सिमिलर जो एक्टिविटीज़ थी, उनको एक यूनिट में डाल दिया कि ये ए, ए यूनिट है, इस ए यूनिट में एक जैसे काम, बी यूनिट में फिर एक जैसे काम। Thereafter he devised a computer software, फिर उसके बाद उसने क्या किया, एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो है वो, अ, अ, डिवाइस जो किया, एक जो, अ, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के थ्रू जो डेटा है एंटर करने का वो पूरा उसने स-, अ, जो सबमिट कर दिया स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को, यानी कि जो वैक्सीनेशन से रिलेटेड डेटा है उसको, अ, पूरा आगे कम्युनिकेट करने के लिए पूरा एक सिस्टम जो है सॉफ्टवेयर के थ्रू डिवाइस कर दिया, डिवाइस कर दिया। अब हमसे पूछा क्या गया है सवाल में, dash is the function of management discussed in the above passage, कि इस पूरे पैसेज के अंदर मैनेजमेंट का कौन सा फंक्शन डिस्कस किया गया है, प्लानिंग, डायरेक्टिंग, ऑर्गेनाइजिंग या फिर स्टाफिंग। अब देखो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे था एक काम, उस काम को करने के लिए ये जो पर्सन है रोहन, इसने क्या किया, इसको अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया, फिर एक जैसे काम को अलग-अलग ग्रुप्स में बनाया। तो ये काम किसके अंदर आता है मैनेजमेंट के, ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन में नहीं आता। ऑर्गेनाइजिंग में क्या करते हैं हम, सारे काम को, अ, अलग-अलग पहले पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, फिर एक जैसे काम को एक एक यूनिट में डालते हैं, यानी कि वो डिपार्टमेंट बनाते हैं, अ, काम को एक जैसे काम को फिर एक यूनिट में डालते हैं, वही तो होता है ऑर्गेनाइजिंग। तो ऑर्गेनाइजिंग जो फंक्शन है वो यहाँ पे, अ, शो हो रहा है, यहाँ पे इस पैसेज के अंदर डिस्कस किया गया है। नेक्स्ट देखो, अब ये पैसेज वही है, बस इसमें थोड़ी सी चीज़ें, अ, एक्स्ट्रा हमसे पूछी गई है, मतलब कुछ ऐड करके। यहाँ पर, अ, वही सेम बात है कि रोहन हेड बॉय है स्कूल का, यहाँ पे एक वैक्सीनेशन कैंप के लिए उसने तीन एक्टिविटीज़ में फिर काम को बांटा, फिर उसने फर्दर उस काम को अलग-अलग छोटे पार्ट्स में, एक जैसे काम को अलग यूनिट में बनाया। अब हमसे यहाँ पे पूछा गया है कि Rohan has shortlisted, uh, following activities, उसने अब ये जो एक्टिविटीज है वो शॉर्ट लिस्ट तो कर ली, तो अब हमने आइडेंटिफाई करना है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी अलग-अलग काम होते हैं, तो वो कौन सा काम जो है इस पर्टिकुलर, अ, लाइन के अंदर हाईलाइट हुआ है कि यहाँ पे इसने ऑब्जेक्टिव सेट किए हैं, उसने ड्यूटीज असाइन की हैं, उसने आइडेंटिफाई किए हैं अल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन, या फिर उसने काम को पहचाना है और उसको अलग-अलग डिवीजन किया है उसका। तो अब देखो ना तो उसने ऑब्जेक्टिव सेट किए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव का तो कोई काम नहीं, उसने तो काम था एक, उसको अलग-अलग पार्ट्स में बांटा है, ना उसने किसी को ड्यूटीज अभी तक असाइन की है, ना उसने अलग-अलग ऑप्शंस आइडेंटिफाई किए कि भाई इस तरीके से काम करना है, इस तरीके से काम करना है, तो identify alternative course of action भी नहीं हुआ। नेक्स्ट है identification and division of work, उसने सिर्फ काम को देखा है, पहचाना है और उसको डिवाइड किया है कि भाई ये काम है, ये काम है, ये काम है। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, अब देखो यहाँ पर वही पैसेज जैसे बस यहाँ पे से लाइन अलग स्टार्ट होगी। Later he group the similar nature activity into different unit, कि उसने बाद में क्या किया, सेम नेचर की जो एक्टिविटी है उनको अलग अलग यूनिट्स में डिवाइड कर दिया। तो अब यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस का कौन सा काम है, उसने प्लान को इम्प्लीमेंट किया है, उसने एक्चुअल परफॉर्मेंस मेजर की है, उसने डिपार्टमेंटलाइजेशन किया है, या उसने अल्टरनेटिव जो अलग अलग अल्टरनेटिव है उनको सेलेक्ट किया है। तो देखो जब हम बात करते हैं एक जैसे काम को एक जैसे पार्ट में रखना, उसको क्या बोलते हैं, जैसे हम बात करते हैं मार्केटिंग का काम होता है, एक फाइनेंस का काम होता है, ऐसे ही प्रोडक्शन का काम है, तो इनको अलग-अलग पार्ट्स में एक जैसे काम को बांटना, इसको क्या बोलते हैं, ये, ये हम क्या बनाते हैं, मार्केटिंग, फाइनेंस, प्रोडक्शन, ये डिपार्टमेंट बनाते हैं और इस प्रोसेस को बोलते हैं डिपार्टमेंटलाइजेशन। तो जो रोहन है उसने भी क्या किया है, डिपार्टमेंटलाइजेशन किया है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अब देखो यहाँ पे हमसे पूछा गया है, then he allocated these different prefects under his professional board. अब देखो उसने ये जो काम बांटा था, इसने इस काम को क्या किया, इसने इसको एलोकेट कर दिया, दे दिया काम, ये किनको दे दिया, different prefects under his professional board, कि उसके प्रोफेशनल बोर्ड के अंदर जो जो भी लोग थे, प्रोफेक्ट्स थे, उनको उसने ये काम सौंप दिया। तो क्या किया उसने, assignment of duty, implementation of plan, division of activity या फॉलो ऑफ एक्शन। तो अब उसने काम को दिया है, दिया है तो उसने असाइन की है ड्यूटीज कि भाई आपका ये काम है, आपका ये काम है, तो ये हो गया असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज। नेक्स्ट है, एक minute, thereafter he devised a computer software where each prefect was supposed to enter his data of vaccination for further submission to school headmasters. अब देखो उसने क्या किया, उसने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट कर दिया, मतलब ले आया वो। अब उस कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में क्या है, उसने जो हर एक बंदा है वो उसके अंदर डेटा एंटर करेगा। क्यों एंटर करेगा, ताकि वो जो इन्फॉर्मेशन है उसको आगे से फिर सबमिट किया जा सके जो स्कूल के हेड मिनिस्टर्स हैं उनके पास। तो एक तरीके से उसने क्या किया, लिंक किया है, ठीक है, लिंक कर दिया कि जो काम, मतलब जो ये इन्फॉर्मेशन है ये आगे जो और भी टॉप लेवल पे है उनको, उनके साथ लिंक कर दिया कि उनको रिपोर्ट की जाए। तो उसने क्या किया, फॉलो अप एक्शन किया है, उसने रिपोर्टिंग रिलेशनशिप बनाए हैं या करेक्टिव एक्शन लिए हैं या ड्यूटीज असाइन की हैं। तो उसने क्या किया है, उसने रिलेशनशिप रिपोर्टिंग के जो रिलेशनशिप हैं वो एस्टेबलाइज किए हैं। ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो देखो नेक्स्ट भी आगे जो पांच क्वेश्चन आएंगे वो भी पैसेज से रिलेटेड ही हैं, तो हम पहले पैसेज को ध्यान से पढ़ लेते हैं। Management is the process of planning, organising, staffing, directing and controlling the enterprise resources efficiently and effectively. अब देखो यहाँ पे बताया गया कि मैनेजमेंट प्रबंध जो है वो क्या है, एक प्रोसेस है प्लानिंग की, ऑर्गेनाइजिंग की, स्टाफिंग की, डायरेक्टिंग की और कंट्रोलिंग की। किसको, एंटरप्राइज के रिसोर्सेज को, कि जो एंटरप्राइज है, फर्म है, उसके रिसोर्सेज को कैसे एफिशिएंटली और इफेक्टिवली, कि एफिशिएंट भी होना है और इफेक्टिव भी होना है। क्यों, for achieving the goal of organisation, कि ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल हैं उनको हमने अचीव करना है एफिशिएंट और इफेक्टिव दोनों तरीके से। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, इन्होंने, इन्होंने मतलब बता दिया एफिशिएंट का और इफेक्टिव का। सबसे पहले इफेक्टिव की बात करें कि इफेक्टिवनेस क्या होती है, तो इफेक्टिवनेस इन मैनेजमेंट, यानी कि मैनेजमेंट में इफेक्टिवनेस का मतलब है डूइंग द राइट टास्क, कि सही काम करना है, completing activity and achieving goals, कि हमने क्या करना है कि काम जो है उसको सही करना है, कंप्लीट करना है और हमारे जो गोल उद्देश्य है उनको अचीव करना है, इसको बोलेंगे हम इफेक्टिवनेस। ये मतलब ध्यान रखना, सारे क्वेश्चन इसी से बनेंगे। इफेक्टिवनेस मतलब काम सही करना है, कंप्लीट करना है और हमारे जो भी उद्देश्य हैं उनको हमने अचीव करना है। फिर बात आती है एफिशिएंसी की, कि एफिशिएंसी क्या होती है। एफिशिएंसी का मतलब है कि टास्क जो है वो सही करना है लेकिन कम से कम कॉस्ट पे करना है, कि लागत हमारी कम से कम आनी चाहिए, इसको बोलते हैं एफिशिएंसी। इफेक्टिवनेस का मतलब हमने काम कर दिया, टाइम पे टारगेट कंप्लीट कर लिया, यानी कि एक तरीके से टाइम से रिलेटेड चीज़ होगी इफेक्टिवनेस, कि टाइम पे काम कर लिया, लेकिन अगर टाइम पे हम कॉस्ट भी कम करें तो वो होगा एफिशिएंसी। तो अब हमें इसके बेसिस पे, ये जो पूरा स्टेटमेंट है इसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछे गए हैं पांच अलग-अलग, उनको आंसर्स देने हैं। सबसे पहले है company's target production is ten thousand unit, कि कंपनी का जो टारगेट प्रोडक्शन था वो दस हज़ार यूनिट था। अब टू अचीव दिस टारगेट, इस टारगेट को अचीव करने के लिए manager has to operate on double shift, manager को डबल शिफ्ट जो है वो ऑपरेट करनी पड़ रही है। क्यों? Due to power failure most of the time, कि जो पावर है वो फेल हो जाती है, इस वजह से डबल शिफ्ट करनी पड़ रही है इस टारगेट को अचीव करने के लिए। तो यहाँ पे ये जो मैनेजर है वो क्या है, वो, अ, इफेक्टिव है या एफि-, इफेक्टिव और एफिशिएंट दोनों है, सिर्फ एफिशिएंट है या एफिशिएंट है बट इफेक्टिव नहीं है, या इफेक्टिव है बट इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है। अब देखो हमें पता होना चाहिए इफेक्टिव और, अ, एफिशिएंट का मतलब। हमने बात की थी इफेक्टिव, इफेक्टिव मतलब जो भी हमारा टारगेट है उसको हम अचीव करें, वो इफेक्टिव हो गया। तो यहाँ पे ये कंपनी का टारगेट अचीव कर रहा है मैनेजर, चाहे उसको डबल शिफ्ट ही करनी पड़े, तो इफेक्टिव तो है, ये इफेक्टिव है। लेकिन एफिशिएंट का मतलब क्या था? एफिशिएंट का मतलब था खर्चा कम से कम होना चाहिए, बट यहाँ पे तो ये डबल शिफ्ट ले रहा है, खर्चा तो कम नहीं हो रहा। तो ये मैनेजर क्या है? ये मैनेजर इफेक्टिव तो है लेकिन इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं। अब देखो कटिंग डाउन द कॉस्ट, कि कॉस्ट को तो कर, कम करना है but not achieving target production, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, कॉस्ट को तो कम कर रहे हैं लेकिन जो टारगेट प्रोडक्शन है उसको अचीव नहीं कर रहे हैं। तो क्या हुए हम, दो, वही दो चीज़ें, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। एफिशिएंसी मतलब कॉस्ट कम कर रहे हैं, अब कॉस्ट कम कर रहे हैं तो हम क्या हैं, हम एफिशिएंट हैं, एफिशिएंट तो हैं बट, अ, टारगेट पूरा नहीं कर रहे तो हम इफेक्टिव नहीं हैं। अब देखो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन जो है वो बता रहा है कि एफिशिएंट है बट इफेक्टिव नहीं है, तो ऑप्शन नंबर थ्री बता रहे हैं कि एफिशिएंट तो है बट इफेक्टिव नहीं है। इनमें कंफ्यूज मत हो जाना, एफिशिएंट इफेक्टिव का मीनिंग क्लियर रखना, यहाँ पे इस क्वेश्चन में पैसेज में भी बताया हुआ है।
नेक्स्ट है dash implies settling goals in advance and developing developing a way of achieving them efficiently and effectively. कि क्या कौन सा जो फंक्शन है मैनेजमेंट का जिसके अंदर हम गोल्स जो हैं उनको एडवांस में ही सेट कर लेते हैं कि ये हमारे उद्देश्य होंगे, और एक वे, एक तरीका जो है वो हम डेवलप करते हैं उनको एफिशिएंट और इफेक्टिव तरीके से अचीव करने के लिए। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या बात हो रही है, प्लानिंग की बात हो रही है कि प्लान बनाना। प्लानिंग में हम क्या करेंगे, हमारे उद्देश्य हैं उनको निर्धारित करेंगे, गोल जो है उनको सेट करेंगे और एक तरीका, एक रास्ता जो है वो डेवलप करेंगे कि कैसे इन उद्देश्यों को हम गोल्स को अचीव कर सकते हैं। तो ये होता है प्लानिंग। नेक्स्ट है dash is the management function of monitoring organisational performance towards the attainment of organisational goal. अब देखो यहाँ पे बात हो रही है कि मैनेजमेंट फंक्शन कौन सा है जहाँ पे मॉनिटर करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस, कि जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही उसको हम मॉनिटर कर रहे हैं। क्यों मॉनिटर कर रहे हैं? ताकि हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन की जो गोल्स हैं उनको अचीव किया जा सके। तो ये किसके अंदर होता है? ये होता है कंट्रोलिंग में। कंट्रोलिंग का काम ही क्या है कि काम को जो हमारा पूरा फंक्शंस है मैनेजमेंट के उनको देखना कि वो सही से हुए हैं या नहीं, नहीं हुए तो फिर सही एक्शंस जो है वो हम लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है dash determine what activities and resources are required, कि मैनेजमेंट के कौन से फंक्शन में हम डिसाइड करते हैं, डिटरमाइन करते हैं कि क्या एक्टिविटीज़ करनी है और उनके लिए किन रिसोर्सेज की, किन साधनों की ज़रूरत है। प्लानिंग में, ऑर्गेनाइजिंग में, कंट्रोलिंग में, डायरेक्टिंग में। तो देखो बात आती है एक्टिविटी की। जब प्लानिंग में हमने क्या किया, प्लान बना लिया, उस प्लान को पूरा करने के लिए क्या क्या एक्टिविटी करनी पड़ेंगी, क्या क्या रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होगी, तो ये किसके किसके अंदर करेंगे। प्लानिंग के बाद क्या आता है, प्लानिंग के बाद आता है ऑर्गेनाइजिंग। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये थी गाइज क्लास। आई होप कि आपको चीज़ें समझ आई होंगी, क्वेश्चन समझ आए होंगे। अगर किसी भी बच्चे को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको इस पेपर का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम जो चैनल है वो ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.